आंखों में नींद न दिल में करार, ये मोहब्बत नहीं एसआई की तैयारी है मेरे यार। नमस्कार, मैं मिथुन यादव आप सबका गाइस आज के सेशन में Competition Community पर एसआई के बैच में स्वागत करता हूं। गाइस आज के जो एसआई का स्पेशल जो बैच शुरू हुआ उसमें गाइस हम बिग स्पेशल बहुत ही खास इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाने वाले हैं, जिसका नाम होगा प्रॉफिट loss and discount. आज के वनडे एग्जाम के इतिहास में शायद ही कोई ऐसा पेपर रहा होगा जहां से क्वेश्चन आपको प्रॉफिट लॉस और डिस्काउंट से देखने को ना मिले। ठीक उसी तरीके से गाइस हम लोग एसआई की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा और हंड्रेड परसेंट आप सॉल्व भी करके आओगे, ये मेरा चैलेंज है आप सबों का। ठीक है, चलिए एक बेहतरीन अंदाज में शुरू करते हैं गाइस, है ना, क्योंकि अभी तक आपने आप में से बहुत सारे बच्चे ने प्रॉफिट लॉस और डिस्काउंट को सॉल्व किया होगा, लेकिन आज मैं जो तरीका सॉल्व करने बताऊंगा, अब उन तक पीछे जितने तरीके पड़ते भूल जाओ आप। आपको बताऊंगा किस तरह से हम किसी चीज़ को रेशियो के इस्तेमाल करके चीज़ें इतनी आसान बना सकते हैं, ये बात आपको आज समझ में आएगा। ठीक है, इसलिए गाइस एक बेहतरीन अंदाज में शुरू करेंगे। जब तो फटाफट से गाइस इस सेशन को शेयर जरूर कर दीजिए, है ना, अपने दोस्तों तक, अपने, है ना, अपने भाई बहनों तक, इवन अपने एक्स को भी शेयर करो ताकि उनको लगना चाहिए भाई हाँ, है ना, इस बहाने आप एक्स को याद तो कर लोगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं बिना वक्त गंवाए। चलिए आज बताते हैं, बहुत प्रैक्टिकल लाइफ है, क्योंकि अर्थमेटिक एक मतलब समझते हैं इसका नाम ही है क्या, व्यवहारिक गणित। इसका मतलब आपके रियल लाइफ की समस्या को सॉल्व करेगी कहीं ना कहीं प्रॉफिट लॉस। आज तक आप जितने शॉपिंग किए हो, जितने शॉपिंग कराए हो, इसमें आपके साथ कितना क्या कितना ठगी हुई है, वो सब सब समझ में आ जाएगा। कभी आप मॉल में जाते हो, मान लिखा रहता है buy two get one free, ये सब क्या है आपको कि आपके साथ ठगने का एक तरीका है, समझ रहे हो कि नहीं। और उससे ज़्यादा आपसे आपको कब ठगता है पता है, चलो बात करेंगे कब ठगा जाएगा। ठीक है, चलिए पहले हम कुछ कॉन्सेप्ट की बात करेंगे। आइए सर, देखिए पहले कुछ कॉन्सेप्ट बता दिए हम बोले हाँ बिल्कुल, कुछ कुछ टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल यहाँ पे बार बार होगा गाइस। बार बार क्या होगा सर, एक बार बात करें, हम बोले हाँ सर करते हैं। देखिए सिंपल सी सर कुछ कुछ टर्मिनोलॉजी होता है, देखिएगा यहाँ पे खरीदने और बेचने की बात होगी, मतलब पूरी तरह से बिजनेस का स्ट्रेटजी चलेगा। ठीक है, हमने बोला देखो एक जिस वस्तु पर कोई वस्तु का कोई भी आप जिस प्राइस पर, मतलब जिस प्राइस पर किसी वस्तु को आप खरीदते हो उसको क्या बोलते हैं, कॉस्ट प्राइस। ठीक है सर, कॉस्ट प्राइस। ठीक है बाबू, एक, एक टर्म मिलेगा कॉस्ट प्राइस, इसको हम आपको समझाते चलते हैं। हिंदी में क्या बोलते हैं इसको हम लोग, क्रय मूल्य बोलते हैं गाइस। क्या बोलते हैं हम लोग, क्रय मूल्य। ठीक है सर, क्रय मूल्य, बहुत बढ़िया सर। ये क्या होती है, हम बोले जिस कीमत पर किसी वस्तु को मार्केट से खरीदते हो, क्लियर है, जिस पर हम लोग क्या करते हैं गाइस, खरीदते हैं। ठीक, ध्यान सुनिएगा, हाँ ध्यान समझिएगा, जिस कीमत पर किसी वस्तु को मार्केट से गाइस हम लोग खरीदते हैं, ठीक है, उसी को हम लोग क्या करते हैं, बाय या परचेज, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉस्ट प्राइस। और शॉर्ट में हम लोग क्या बोलेंगे शॉर्ट में इसको हम बोलूंगा सीपी, याद रखिएगा। ठीक है, बात क्लियर है सर। एक टर्म होता है सेलिंग प्राइस, इसके बारे में आप क्या बोलोगे, हम बोले ध्यान सुनिएगा, सेलिंग प्राइस क्या होती है।
सर इसको बोलते हैं विक्रय मूल्य। क्या बोलते हैं हम लोग गाइस? विक्रय मूल्य। सर ये विक्रय मूल्य क्या होता है बताओगे क्या? हम बोले जिस कीमत पर किसी वस्तु को मार्केट में जाकर बेच देते हो, ठीक है, यानी जिस पर गाइस जिस कीमत पर वस्तु क्या करते हो, सेल करते हो। सर इसको शॉर्ट में क्या बोलेंगे हम? बोले यहाँ पे शॉर्ट में इसको बोलेंगे एसपी। बात क्लियर हुआ कि नहीं? हाँ सर एसपी बोलेंगे। बात क्लियर है। ये दो टर्म, एक होती है मार्क प्राइस, उसको क्या होता है हम बताएंगे, एक प्रॉफिट, एक लॉस और डिस्काउंट, यही सारे टर्म होते हैं। बट सीपी एमपी एसपी को हम बार बार में इस्तेमाल करूंगा। बात क्लियर हुआ क्या? हाँ सर। खरीदने वाले प्राइस जो उस पर होते हैं उसको हम लोग एससीपी बोलेंगे और जिस पे बेचते हैं उसको हम लोग एसपी बोलेंगे, ठीक है। चलिए इसको मैं रफ करते हुए आगे बात करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे कहानी सुना रहा, ध्यान सुनिएगा। एज ए बिजनेसमैन बात करता हूँ कि मान लीजिए कोई दो वस्तु को आप सामान दुकान तक पहुंचा, मतलब खरीदे, खरीद कर पहुंचाए तो वस्तु का कीमत पड़ गया सौ। तो एक बात यहाँ पे दो तीन बातें बताना चाहूँगा, एक देखिए एक कहानी के माध्यम से कि गाइज मान लीजिए कि कोई सामान को हम अस्सी रुपये में खरीदे और दस रुपया हमको ट्रांसपोर्टेशन चार्ज लग गया रूम तक पहुँचाने में, और अगर हम गए होंगे दस रुपया मान लो नाश्ता भी कर लिए होंगे, तो इस तरीके से रूम तक पहुंचाने में हमें कितना लग गया खर्च, सौ। लेकिन आप बोलोगे सर आप तो खरीदे हो तो अस्सी रुपये में, समझे भाई कि, लेकिन याद रखिएगा खरीदे अस्सी में जरूर है, लेकिन जो बीस रुपया एक्स्ट्रा खर्च हुआ तो वो एक्स्ट्रा खर्च हमेशा कॉस्ट प्राइस में ऐड होता है। ये बात आप माइंड में चिपका लो। बात समझ में आ गई? यहाँ से समझ में आ गया। तो इस तरह से कॉस्ट प्राइस कितना होगा, सौ। तो उसी तरीके बता रहे हैं कि सर ये सौ रुपये में कोई सामान को हम खरीदे, हम बोले बहुत बढ़िया। अब क्या करते हैं, क्या दुकानदार सौ रुपये में खरीद करके क्या सौ रुपये में चिपके मार्केट में बेच देगा? नहीं सर, नहीं, वो से नहीं करता है। हम बोले क्या करता है, आप समझिए, हर एक बिजनेसमैन की अपनी स्ट्रेटजी होती है प्रॉफिट कमाने का। तो सर मान लो ये बीस परसेंट प्रॉफिट कमाना चाहे या तीस परसेंट का, उस हिसाब से क्या करता है वो मार्केट में इसको उतारता है। हम बोले क्या करता है यहाँ पर एक एक्स्ट्रा प्राइस पे ऐड कर देता है। क्या करता है ये एक्स्ट्रा प्राइस को क्या करते हैं पता है, ऐड कर देती है। सर एक्स्ट्रा प्राइस ऐड करके मान लो सौ का सामान को मार्केट में डेढ़ सौ में उतार दिया, तो जो डेढ़ सौ रुपया हुआ, जो एक्स्ट्रा प्राइस जो मार्क किया, इसी को हम लोग बोलते हैं मार्क प्राइस। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? मार्क प्राइस, ठीक है। सर इसको शॉर्ट में क्या बोलेंगे, एमपी। इसको हिंदी में क्या बोलेंगे, अंकित मूल्य। क्या कहते हैं इसको गाइस, अंकित मूल्य, ठीक है। कई बार इसको इंग्लिश में लेवल प्राइस ही बोला जाता है, ठीक है, लेवल प्राइस बोला जाता है, मार्केट प्राइस, ठीक है। तो सर ये अंकित मूल्य हो जाता है, ठीक है, अंकित मूल्य। तो अंकित मूल्य क्लियर हो गया? हाँ सर अंकित मूल्य क्लियर हो गया। सर किस पे अंकित मूल्य को डिसाइड किया जाता है, वो कॉस्ट प्राइस पे, ठीक है। कॉस्ट प्राइस पे कुछ मार्क करके एक्स्ट्रा हम लोग क्या करते हैं, चिपका देते हैं, ठीक है। तो जब भी क्वेश्चन बोले सर है ना ट्वेंटी परसेंट मार्क, तो समझ जाना सौ का सामान को मार्केट में एक सौ बीस में उतार दिया है। सर थर्टी परसेंट मार्क का मतलब सर सौ में खरीदे और एक सौ तीस में उतार दिए। सर सत्तर परसेंट मार्क का मतलब क्या हो गया, हम बोले सौ में खरीदे एक सौ सत्तर में मार्केट में उतार दिए, ठीक है। अब समझिएगा, अब मार्केट में जब सामान अब जो आप जब मार्केट जाओगे तो सामान आपको कितना में दिखेगा, एक सौ पचास, ना कि सौ। तो अब जब मार्केट जाते हो तो आपको जो मार्केट यही दिखता है, हम बोले हाँ सर इसी पर आपको डिस्काउंट दिया जाता है मेरे भाई, समझ लो। मार्केट मॉल में जाते हो कुछ भी जो चिपका प्राइस होता है क्या होता है, वो मार्केट प्राइस से खरीद नहीं होती है, ठीक है। तो सर यहाँ पे डिस्काउंट दे दिया मान लो कितना, बीस परसेंट, ठीक है। डिस्काउंट को हिंदी में क्या बोलते हैं मेरे भाई, छूट। क्या दिया यहाँ पे, छूट दे दिया, ठीक है, छूट दे दिया, समझो। सर छूट कितना दिया, बीस परसेंट। तो किसी भी पेन मत चलाना, परसेंटेज कल पढ़ा दिया था मैंने। किसी भी देखिए किसी भी नंबर का दस परसेंट निकालना होगा, एक के बाद पॉइंट चिपका देंगे। सर इसका दस परसेंट कितना हो गया, पंद्रह, तो तीस परसेंट बीस परसेंट कितना हो गया, तीस, मतलब सर तीस रुपया छोड़ दिया, मतलब एक सौ पचास का सामान में तीस रुपया अगर डिस्काउंट मिला, बेचेंगे कितना, एक सौ बीस में, और जिस कीमत पर बेचते थे उसको क्या बोलते थे हम लोग, सेलिंग प्राइस, भूलिएगा मत, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, कई बातें सिखाऊंगा एक साथ। अब देखिए यहाँ पे आपको चाहे कोई पूरे प्रॉफिट पूछेगा बता सकते हो क्यों सर, सौ का सामान को एक सौ बीस में बेच रहा है, मतलब यहाँ से प्रॉफिट आप बोल सकते हो सर बीस परसेंट होगा, क्योंकि सौ पर बीस रुपया कमाने का मतलब है बीस परसेंट। हम आपको यहाँ से एक टर्मोलॉजी बताना चाहते थे, क्लियर है, वो सब कुछ एक साथ क्लियर कर दूंगा। देख लो आप इस डायग्राम को थोड़ा ध्यान देखना, इधर मैं कुछ हटा रहा हूँ, इस पोर्शन को भी हटा दे रहा हूँ, इस डायग्राम को थोड़ा सा आप क्या कर लो एक बार आप देख लो, ठीक है, बार बार मैं इसका इस्तेमाल करूंगा। देखिए इस डायग्राम को सौ का सामान को एक्स्ट्रा प्राइस चिपका देंगे, वो मार्केट प्राइस हो गया, उसको बोलते हैं मार्क प्राइस, अंकित मूल्य। डिस्काउंट हमेशा याद रखिए कहाँ देते हैं, मार्क प्राइस पे। देख लो डिस्काउंट हमेशा कहाँ देंगे, मार्क प्राइस पे। समझ में आया कि नहीं, आप समझिएगा, ये बात क्लियर हो गया। हम बोले हाँ। अब एक लाइन में आगे बढ़ना चाहूंगा और यहाँ पे मैं बातें आपसे पूछना चाहता हूँ। देखो पहला केस यहाँ पे समझिएगा, केस वन, अगर मैं देखो सौ का सामान खरीदे और बेचे कितना में थे, सॉरी सीपी हो गया वो, ठीक है, ठीक है सर, हम बोले ठीक है। कॉस्ट प्राइस हम बोले बेचे कितना में था सर, एक सौ बीस रुपया में, तो क्या हो गया, लाभ हुआ कि नहीं हुआ? बोले हाँ सर लाभ हुआ। तो कितना लाभ हुआ सर, देखिएगा यहाँ पे कितना का लाभ हुआ सर, प्रॉफिट। तो सर यहाँ पे एक बार प्रॉफिट सर बीस रुपया का हुआ, देख लो। तो पहला टर्म यहाँ से निकल के आता क्या सर, प्रॉफिट। तो प्रॉफिट बराबर क्या होगा, बोले देख लो आप क्या होगा, तो सर ये सेलिंग प्राइस और माइनस क्या होता है गाइस, कॉस्ट प्राइस, याद रखिएगा, ठीक है। प्रॉफिट बराबर क्या होता है, selling price minus cost price. फॉर्मूले मिनिमम से मिनिमम पढ़ाऊंगा, फॉर्मूले का इस्तेमाल मैं ज़्यादा करता नहीं हूँ अर्थमेटिक में। सर एक बात यहाँ एक बात और लिख लीजिएगा कि प्रॉफिट के केस में एसपी जो है सो सीपी से क्या होता है मेरे भाई, बड़ा होता है। बात समझ आया कि नहीं? हाँ सर बड़ा समय आ गया, ठीक है, वो हमेशा याद रखिएगा। आगे समझते हैं सर, अगर प्रॉफिट परसेंट चाहिए तो हम अभी कल भी पढ़ाए थे, आज फिर रिपीट कर रहा हूँ। सर सौ का सामान एक सौ बीस, तो बीस रुपया का इंक्रीमेंट किस पे हुआ, सौ पे, या सौ क्या सीपी है। तो याद रखिएगा कि प्रॉफिट तो ठीक है, अगर यहाँ पे प्रॉफिट परसेंट पूछ देगा मेरे भाई तो क्या हो जाएगा, सुन लो, SP minus CP upon guys होता है सीपी और इंटू क्या होता है हंड्रेड। बस ये दो फार्मूला का इस्तेमाल करूंगा, बाकी किसी चीज़ का फार्मूला इस्तेमाल हम करने वाले नहीं है प्रॉफिट के केस में। तो मतलब एक बात समझ आ गया सर, क्या हम बोले क्या, एक बात बताइए सर कि ये तो जो आप बता रहे हो ना यही तो प्रॉफिट है। हम बोले हाँ इसी को प्रॉफिट बोल सकते हैं। हम बोले हाँ। तो इसका मतलब एक बात बताना कि प्रॉफिट परसेंट चाहिए तो सीधा सीधा प्रॉफिट का खोज करोगे, बात क्लियर है सर। प्रॉफिट परसेंट के लिए प्रॉफिट का खोज करेंगे और सीपी का खोज करेंगे गुने सौ, और कुछ नहीं करना, कोई फार्मूला वगैरह याद मत करना। सर प्रॉफिट परसेंट चाहिए तो प्रॉफिट का खोज करेंगे और अपन सीपी और इंटू हंड्रेड। तो एक बात दिमाग में कान करके छोड़ लो, क्या प्रॉफिट परसेंट लॉस परसेंट हमेशा किस पे निकाला जाता है, सीपी पर। बात क्लियर हुआ क्या? हाँ सर ये क्लियर हो गया। इसको जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, मैं रफ करने वाला हूँ, ठीक है। आइए ध्यान सुनिएगा, एक और कहानी, दूसरा केस कि मान लो भैया तुम एक सामान को लाया खरीद के कितना में, सौ रुपया में, कोई कारणवश मान लो सामान को तुमको सत्तर रुपये में बेचना पड़ेगा, तो आप साफ साफ बोल सकते हो सर मुझे लॉस हो गया, कितने का, तीस का। मतलब यहाँ पे एक लॉस का जो फंडा होता है ना, एक बार सीख लो सर, ये लॉस का फंडा क्या होता है। हम बोले लॉस का मतलब सीपी माइनस एसपी, ना कि कोई बच्चा एसपी कर देना माइनस सीपी, ठीक है। और एक बात और सर, सीपी जो है सो लॉस के केस में एसपी से क्या होता है मेरे भाई, बड़ा होता है। क्या होता है दोस्त, बड़ा।
सर मुझे सौ लॉस तो चाहिए, तो लॉस परसेंट भी निकल जाएगा। हम बोले बिल्कुल निकाल देंगे, लो लॉस परसेंट निकाल देंगे। कल की तरह आज फिर रिपीट कर रहा हूं। देखो सौ का सामान सत्तर में बेच रहे हैं तो कितना का नुकसान हुआ सर, तीस का। ये तीस का नुकसान किस पे हुआ, सौ पे, मतलब सीपी है वो। तो फिर से वही बात है, सीपी माइनस मेरे भाई एसपी अपॉन गाइस क्या हो जाएगा सीपी और इंटू क्या करते हैं बोलो हंड्रेड। तो याद रखिएगा कि लॉस परसेंट का भी फॉर्मूला क्या हो जाएगा, ये आपने तैयार कर लिया खुद, कोई बुक से नहीं, समझा दिया, प्रैक्टिकल एग्जांपल दे के दिया हूं, ठीक है। तो सर अच्छा ऐसे बोलिएगा, हम बोले क्या, तो सर लॉस परसेंट चाहिए तो सीधा सीधा क्या करेंगे, हम बोले इसको लॉस बोल सकते हैं, हम देख लो इसको लॉस बोल सकते थे, हम बोले ठीक है। तो लॉस परसेंट चाहिए तो क्या करें, सुनो, लॉस परसेंट चाहिए तो सीधा सीधा लॉस का लॉस का खोज करना और सीपी का खोज करना, ठीक है। लॉस का खोज करेंगे, सीपी का खोज करेंगे, गुना क्या करेंगे सौ। तो एक ही बात याद रखिए सर, अगर लॉस परसेंट चाहिए तो लॉस अपन सीपी और प्रॉफिट परसेंट चाहिए तो प्रॉफिट अपन सीपी और इंटू हंड्रेड तो आप करोगे ही करोगे। बात क्लियर है? प्रॉफिट लॉस की बात है यहाँ तो उम्मीद करते हैं क्लियर होगा मेरे भाई। आओ डिस्काउंट की बात थोड़ा कर लेंगे, वो डायग्राम पीछे आपको सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो सर याद रखिए प्रॉफिट परसेंट और लॉस परसेंट हमेशा किस पे निकालते हैं, सीपी पे। इससे ज़्यादा कुछ याद मत रखिएगा, डन। हम बोले ठीक है सर, इसको हटा रहा हूँ, स्क्रीन ले लेना। एक आखिरी बात बस, डिस्काउंट देखिएगा, डिस्काउंट तीसरा केस। सर डिस्काउंट कैसे निकलेंगे, हम बोले अभी आपको डिस्काउंट का मतलब क्या होता है भैया, छूट। सर छूट क्या होता है, हम बोले मार्क प्राइस है ना, यानी शॉर्ट में इसको एमपी बोलते थे सर, वो क्या क्या होता था, जो मार्केट प्राइस था उसी को तो होता है ना, तो मार्क प्राइस माइनस क्या सेलिंग प्राइस, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। डिस्काउंट बराबर होता है mark price minus selling price. Sir discount percent बोलिएगा, हम बोले हाँ बताते हैं डिस्काउंट परसेंट क्या होता है। सर डिस्काउंट को लिख दूंगा, शॉर्ट में लिख दूं, समझ जाना। डिस्काउंट परसेंट बराबर क्या होता है समझो, डिस्काउंट हमेशा किस पे कैलकुलेट किया जाता है, हम बोले जिस पर दिखता है उसी पर बिकता है। तो मतलब सर दिखता जो है वो प्राइस क्या होती है सर, वो प्राइस तो मार्क प्राइस होता है। हम बोले बात खत्म, सब तुम प्रैक्टिकली देख चुके हो भैया, सब तुम प्रैक्टिकली देख चुके हो, ठीक है। अपन क्या करेंगे, मार्क प्राइस और गुने क्या करेंगे सौ। बात समझ आया कि नहीं? हम बोले हाँ सर, सब बात क्लियर हो गया। हम बोले एक बात और बता देगा, हम बोले हाँ बताओ बताओ फटाफट से बताओ। सर ये जो टर्म लिखे ना एमपी माइनस एसपी ना सर, यही होता है डिस्काउंट। हम बोले बहुत बढ़िया बात बोल रहे हो आप, इसका मतलब सर बताओगे? हम बोले हाँ, डिस्काउंट परसेंट चाहिए तो सीधा सीधा डिस्काउंट का खोज करोगे और किसका खोज करोगे, हम सर एमपी का करेंगे और इंटू क्या करेंगे मेरे भाई सौ। तो ये हमारा प्रॉफिट लॉस का जो इंपॉर्टेंट थ्योरी था इतना खत्म होता है और बाकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बात क्लियर हुआ क्या? चलिए सर ठीक है, हटा देते इसको। हम बोले हटा रहा हूँ, चलिए हटा रहे फटाफट से। कई बार डिस्काउंट के बारे में बात हम करेंगे भी आने वाले वक्त में, लेकिन इससे ज़्यादा हम आपको थ्योरी नहीं पढ़ाएंगे, ठीक है। चलिए प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट इतना होगा नहीं, ठीक है। आइए पहला सवाल आपके स्क्रीन पे गाइस ये रहा। चलिए इस तरह सवालों को करते कैसे, पहले इस सवाल को करने से पहले कुछ बातें मैं आपको ओरल दिमाग में छाप देता हूं, समझिए। अगर गाइस कोई क्वेश्चन में मेरी बात समझिएगा, अगर मैंने आपसे बोला समझो सर प्रॉफिट बीस परसेंट है, तो आपके दिमाग में एक बात चलना चाहिए कि इसका मतलब सामान सौ में खरीदे और एक सौ बीस में बेच दिए, इसका मतलब जिस पर खरीदते हैं उसको क्या बोलते हैं सर कॉस्ट प्राइस। तो कॉस्ट प्राइस सौ मानना और सेलिंग प्राइस क्या मानना एक सौ बीस। सर अगर पचास परसेंट प्रॉफिट होता तो, तो सौ का सामान कितना बेच दिए एक सौ पचास, मतलब सीपी को सौ मानना और एसपी को क्या मान लेना मेरे भाई एक सौ पचास। सर अगर मान लो तीस परसेंट का लॉस हुआ, सर तीस परसेंट का लॉस हुआ तो क्या करेंगे, ठीक है सर, तीस परसेंट का लॉस हुआ का मतलब है सौ का सामान कितने में बेच दिए, बोलो सत्तर में बेच दिए। बात समझ आया कि नहीं? इस तरीके से आपको आगे भी लेके जाऊंगा, कोई फार्मूला वगैरह आप घर में रख दो, ठीक है, जेब में डाल दो, पैक करके कुरियर कर दो, ठीक है। चलो आगे पढ़े सवाल। हाँ सर, किसी वस्तु को सौ रुपये में बेचने से एक व्यक्ति को बीस रुपये का लाभ होता है तो लाभ प्रतिशत क्या होगा? मेरे भाई एकदम बेसिक से शुरू किया हूं, एकदम बेसिक से। वैसे बच्चे जिनको कुछ नहीं आता उसको वीडियो शेयर कर दो ये बात। क्या हम बोले भैया प्रॉफिट परसेंट चाहिए, हम बोले हाँ। प्रॉफिट परसेंट बराबर क्या होता है सर? प्रॉफिट का खोज करेंगे और सीपी का खोज करेंगे, गुने क्या कर लेंगे भैया सौ। सर प्रॉफिट कितना दिया देख लो, बोला सौ रुपये हम क्या किया बेचने पर, सौ रुपये में बेचने पर बीस रुपया का लाभ हुआ। सर यहाँ पे एक बात दिया, हम बोले क्या क्या दिया देख लो। हम बोले सर यहाँ पे देखो प्रॉफिट दिया हुआ है, हम बोले कितना दिया है सर बीस। सर ये सेलिंग प्राइस दिया हुआ है कितना सौ। तो आप मुझे बताओ ना खरीदे कितना होंगे सर? सौ में अगर बेच रहे हैं और बीस रुपया का लाभ हुआ मतलब खरीदे होंगे बीस रुपया कम है, मतलब अस्सी रुपया में। आप में से बहुत सारे बच्चे जो नहीं समझेगा ये फार्मूला पर आपको भूल मत जाइए, सब लिखा दिए थे अभी, इस पर चिपका दो बाबू देख लो सर यहाँ पे बीस, यहाँ पर सर सौ और ये माइनस का बाबू कितना सीपी। तो देखो सीपी इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, देखो बीस घटा दो उधर क्या हो जाएगा सी। बात क्लियर है क्या? तो सीपी का खोज करना मेरे भाई, कोई गलती से यहाँ पे सौ मत चिपका देना, वो एसपी है सौ। जिस कीमत पर बेचते हैं उसको क्या बोलते हैं हम लोग, सेलिंग प्राइस। तो सर चिपका दे, हम बोले हाँ चिपका देते हैं, लाओ इधर बाबू कितना हो जाएगा बीस बटे भाई कितना हो जाएगा सी और गुने क्या हो जाएगा भाई सौ। देख लो यहाँ पर, तो ये हो जाएगा चार बार में, चार से करा दो पच्चीस बार में, मतलब सर ये प्रॉफिट परसेंट हुआ कितना हो जाएगा पच्चीस परसेंट। देख लो कौन सा ऑप्शन में है, ठीक है, ऑप्शन नंबर मेरे भाई सी, ठीक है, क्लियर हुआ क्या? चलिए डन, उम्मीद करते हैं बात क्लियर रहा होगा। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा। सर क्या है बताओ? अभिजीत ने एक गाय को 1250 में खरीद करके 1100 में क्या किया, बेच बेच दी, तो हानि प्रतिशत क्या होगा? ए पेन मत चलाओ सर, हानि प्रतिशत पूछा, हम बोले हाँ, दिमाग में छप गया सर हानि प्रतिशत, सॉरी प्रॉफिट का लिख दिया भैया, हानि मतलब लॉस, ठीक है सर। लॉस परसेंट बराबर एक ही बात सर, लॉस अपन क्या सीपी और इंटू क्या करेंगे बोलो हंड्रेड। आप पेन मत चलाना, आप पेन कोई बच्चा नहीं चलाओगे, ठीक है, कोई बच्चा नहीं चलाओगे। सर कितना में बेचा है, ऐसा खरीदा है एक गाय को, अभिजीत ने एक बाउट मतलब खरीदा है एक गाय को, एक गाय कितना में खरीदा देख लो, तो जिस पे खरीदते हैं उसको सीपी बोलते हैं, मतलब है खुश हो गए हम लोग, सीपी दिया हुआ है, समझा कि नहीं। और सर ग्यारह सौ में क्या किया, बेच दिया, मतलब भैया लॉस हो गया डेढ़ सौ रुपया का। बारह सौ पचास में खरीदेंगे और बताओ ग्यारह सौ में बेच देंगे तो सर नुकसान कितना हो गया डेढ़ सौ, तो यहाँ पे लिख देंगे डेढ़ सौ। सर खरीदा कितना में बारह सौ पचास में, हम बोले बहुत बढ़िया बारह सौ पचास और गुने क्या कर देंगे बताओ फटाफट से सौ कर देंगे, ठीक है सर प्रॉफिट निकल जाएगा। हम बोले निकालो जीरो जीरो कटाओ सर, ये पच्चीस से करा दो, हम बोले चार बार में, पच्चीस से कराओ पाँच बार में, पाँच से कराओ कितना तीन बार में, और चार तिया कितना हो जाएगा बारह परसेंट। तो आप देख सकते हो सर लॉस कितना हो जाएगा बारह परसेंट। बात क्लियर हुआ कि नहीं? एक ही बात दिमाग में छाप लो, लॉस परसेंट का मतलब होता है लॉस अपॉन सीपी, दो ही चीज का खोजेंगे हम लोग, गुना सौ के इसलिए करेंगे हमको परसेंट चाहिए, ठीक है। चलो अगला सवाल, उम्मीद करते हैं सब क्लियर रहा होगा। सिंपल भाषा में पूरा प्रॉफिट लॉस को क्या कर दूंगा, है ना, सिखा दूंगा तुमको, ठीक है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा। चलिए सर सवाल है क्या, हम बोले देखो अमित ने 15% की हानि पर 680 रुपया में एक छाता को बेचा। भैया 15% हानि का मतलब आप क्या समझते हो सर? 100 में खरीदे होंगे और 85 रुपया में बेचे होंगे। हम बोले बहुत बढ़िया, ठीक है। हमने कहा था थोड़ी देर पहले आपको कि 15% का मतलब नुकसान का मतलब ये बात समझ आया सर, ये लॉस है। हम बोले बहुत बढ़िया, इसका मतलब सर ये 15% लॉस का मतलब समझ में आ गया भैया क्या, कि 100 रुपया में खरीदे होंगे और 15% लॉस का मतलब 100 में 15 कम हुए 85 में बेचे होंगे। सवाल बोला ना हम तो सर 680 में बेच रहे हैं। हम बोले हमारा कितना, देखो लो यहाँ पे हमारा सेलिंग प्राइस कितना है सर 85। हम बोले तो मेरा 85 का मान तुम्हारे 680 के बराबर, ठीक है। तो वो पूछा क्या था, बोलो कॉस्ट प्राइस मतलब 100 का मान। रुक जाओ कोई पेन मत चलाना सर, ये एक रेशियो का मान कितना होगा? हम बोले बता रहे हैं ना, डिवाइड बाय कितना हो जाएगा 85। सर आपको एक रेशियो मान चाहिए कि 100 का, हम बोले 100 का, तो दो जीरो चिपकाओ इधर सर, दो जीरो इधर चिपका देंगे। हम बोले लो देखो लो यहाँ पर कैलकुलेशन देखना अभी 85 और गुने क्या हो जाएगा मेरे भाई 100। सर कैसे कराओगे? हम बोले दिखाते हैं, सत्रह पच्चे पचासी, सत्रह चौका अड़सठ और पाँच से कटाएं कितना बार में 8 बार में, और 8 पर जब डबल जीरो चिपका देते हैं कितना हो जाएगा 800। मतलब इसका खरीद कितना होगा भाई 800। कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर बी। बात क्लियर हुआ? बात क्लियर हुआ मेरे भाई? चलो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेंगे और आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है, फटाफट से करते हैं। चलिए जल्दी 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 से हम लोग आगे बढ़ते चलेंगे, ठीक है। एकदम आप मुझे उम्मीद है कि पेन और कॉपी को लेकर बैठे होंगे और अकेले बैठे होंगे, ठीक है। ठीक सर क्या बोल रहे हैं, एक टाई को तिरसठ रुपये में बेचने से एक दुकानदार को पाँच परसेंट का क्या हो गया सर, पाँच परसेंट का लाभ होता है, तो दस परसेंट लाभ कमाने के लिए उस टाई को कितना में बेचना पड़ेगा? हम बोले अरे क्या मतलब है, तुरंत लिपटा दें। हम बोले हाँ सर बताइए। हम बोले पाँच परसेंट लाभ का मतलब क्या होता है जानते हो? हम बोले क्या होता है? हम बोले सौ का सामान को एक सौ पाँच में बेच देना, कितना? एक सौ पाँच में। तो हम यहाँ पर शुरुआत तो हम ऐसे ही करते हैं भैया। देखो यहाँ पे कि सर एक चीज़ बताइए कि हमारे हिसाब से सर पाँच परसेंट लाभ का मतलब ही होता है कि सामान सौ में खरीद करके और एक सौ पाँच में बेच दिए होंगे। सवाल बोला नहीं सर एक सौ पाँच में नहीं बेचे थे। हम बोले एक सौ पाँच का मान कितना दिया सवाल ने बताओ? सर सवाल ने दिया था तिरसठ रुपये में बेचा। हम बोले मेरा एक सौ पाँच तुम्हारे तिरसठ के बराबर, ठीक है, हमारा सेलिंग प्राइस तुम्हारे सेलिंग प्राइस के बराबर, ठीक है। चलो तिरसठ बटे कितना हो जाएगा एक सौ पाँच। पहले तो हमको देखो अब दस परसेंट लाभ कमाने के लिए उस टाई को कितना बेचना पड़ेगा, तो उसके लिए तुम्हारे पास कॉस्ट प्राइस तो होना चाहिए भाई, तभी तो, तो उस पर, क्योंकि लाभ प्रतिशत किस पे कैलकुलेट करते हैं, कॉस्ट प्राइस पे। तो पहले सौ का मान निकाल लो यहाँ से। तो सर सौ का मान बताओगे? हम बोले बताओ। देखो यहाँ पे तिरसठ बटे मेरे भाई एक सौ पाँच दिख रहा है कि नहीं सर? दिख रहा है ना सर। और गुने क्या करेंगे हम लोग सौ, कुछ नहीं करना, कैंसिल करें। हम बोले हाँ कैंसिल करता हूँ। देखो पाँच से कटा दो इक्कीस बार में, पाँच से कटा दो बीस बार में, और यहाँ पे समझना इक्कीस से कटा दो कितना बार में, तीन बार में, तो बीस गुने तीस कितना होता है साठ। तो मतलब सर कॉस्ट प्राइस तो निकल गया, आज देख लो सर सीपी तो निकल गया कितना साठ। अब आपको क्या चाहिए, दस परसेंट लाभ चाहिए। हम बोले हाँ दस परसेंट लाभ का मतलब समझ रहे हो ना भैया, या तो दस परसेंट अलग से निकाल कर जोड़ दो, या फिर देखो डायरेक्ट क्या करो एक सौ दस बटे सौ कर दो, बात खत्म है। तो देखो छियासठ आंसर कौन सा देख लो ये वाला, क्यों, क्योंकि देखो यार इसका प्रॉफिट देख लो यहाँ पे, इसका दस परसेंट कितना होगा, इसका दस परसेंट का मतलब हो गया कितना छह रुपया। तो साठ में खरीदोगे छह रुपया प्रॉफिट कमाओगे, मतलब बेचोगे कितना तुम बोलो सर साठ में छह जोड़ दो मतलब छियासठ रुपया हो गया, है ना। या तो एक ही बार में तुम कर लेना, ठीक है, क्या कि साठ गुने एक सौ दस बटे कितना सौ। बात क्लियर हुआ है कि नहीं बताओ। इसका मतलब सर एक बात यहाँ पे बड़ा अच्छा बात सीखा, बोले क्या सीखा कि अगर आपको स्पेशल दस परसेंट अगर निकालना होगा, कैलकुलेट करना होगा, उसके लिए सीपी होना जरूरी है, क्योंकि सीपी का ही दस परसेंट निकालोगे ना, तो इसलिए सीपी का खोज करना जरूरी था। डन, उम्मीद करते हैं बहुत उम्दा सवाल है, आसान सवाल है, और अब धीरे धीरे मैं आपको टफ सवाल की ओर लेके चलूंगा। ठीक, अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा। सर क्या बोल रहा है, हम बोले सुनो, एक वस्तु को जब पांच परसेंट के लाभ पर बेची जाती है तो पांच परसेंट की हानि पर बेचने बेचे जाने से पंद्रह रुपये की अधिक प्राप्त क्या होती है, अधिक लाभ प्राप्त होती है। ठीक है, तो क्रय मूल्य क्या होगा। तो हाँ मोर सुनो, यहाँ पे कुछ दिक्कत नहीं है भैया, पेन कोई बच्चा नहीं चलाओगे। सवाल बोला कि एक वस्तु को जब पांच परसेंट की लाभ पर बेची जाती तो पांच परसेंट की हानि पर बेचे जाने से पंद्रह रुपये अधिक प्राप्त होता। सही बात है भैया, जो तुम हानि पर बेचता है तुम लाभ में बेच रहा है तो इसका मतलब तुम पंद्रह रुपये अधिक में बेच रहा है। हम बोले दिमाग में तुम लोग कुछ लगाना, हम बोले पहले बताओ कि पाँच परसेंट हानि का क्या मतलब होता है। हम बोले सर पाँच परसेंट हानि का मतलब है कि पहले सामान सौ में खरीद करके हम पंचानवे में बेच रहे होंगे, बात तुम लोग को सबको हजम हो रहा है कि नहीं? हम बोले हाँ सर हजम तो हो गया, और नहीं तो हजमोला खरीद लो जाके मार्केट में मिल जाएगा। ठीक है चलो, तो सर पाँच परसेंट हानि का मतलब सौ का सामान पंचानवे में बेच रहा है, और ये ससुर बोल रहा है कि पाँच परसेंट लाभ। हम बोले इसका मतलब सौ का सामान कितना है? बोलो सर एक सौ पाँच में। हम बोले भैया सुन लो, सुनो, पहले कितना बेचता था पंचानवे, आज कितना बेच रहे हैं? एक सौ पाँच में। हम बोले पहले की तुलना में तुम आज कितना ज्यादा कमा रहे हो? अरे सर हम तो दस ज्यादा कमा रहे हैं। हम बोले भैया यही दस का मान तुमको सवाल कितना बोल के रखा है कि हमको पंद्रह रुपया ज्यादा मिल रहा है। हम बोले याद हो गया, हाँ सर दस का मान सवाल कितना दिया पंद्रह, और सवाल क्या बोला था तो कॉस्ट प्राइस कितना होगा, कॉस्ट प्राइस तुम कितना माने हो सौ, तो भैया दस को सौ कैसे बनाएंगे सर एक जीरो इधर चिपका देंगे, वो तो एक जीरो इधर चिपका दो भैया, तो जीरो को चिपकाना और जीरो को हटाना ही अर्थमेटिक का नाम है, है ना। तो ये क्या हो जाएगा डेढ़ सौ रुपया। कौन सा ऑप्शन है देख लो फटाफट से, ऑप्शन नंबर ए। बात क्लियर हुआ कि नहीं? इस तरीके सवाल बनाया जाता है ना कि एक्स वाई जेड क्या क्या तो तुम लोग मान करके डेढ़ पेज में सवाल को सॉल्व करते हो भैया, उससे मत करना, सबको शेयर कर देना वीडियो, समझा कि नहीं? किसी को भी अगर बेनिफिट होगा तो होने दो, ठीक है। चलिए जल्दी से फटाफट शुरुआत करते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है। चलिए क्या बोला सर सवाल को देख ले। हम बोले हाँ बोलो, एक व्यापारी अपनी वस्तु को चार सौ अस्सी रुपये में बेचने पर बीस परसेंट की बीस परसेंट की हानि होती है, यदि वह बीस परसेंट के लाभ पर बेचना चाहे तो उसको कितने में बेचेगा? हम बोले खत्म। क्यों?
सर 20% हानि का मतलब क्या है? बोले सुन लो, 20% हानि का मतलब होता है कि 80 में बेचना भैया, सामान को 100 में खरीद करके 80 में बेच दिया। सवाल वाला नहीं सर हम 80 में नहीं बेच रहे हैं। बोले कितना बेचा तू बताओ? सर वो एक 480 बेच रहा है। बोले इसका मतलब मेरा 80 का मान तुम 480 दिया है, बात समझा कि नहीं? हम बोले हाँ सर बात समझ गए, हमारे हिसाब से 80 में बेच रहा। सवाल बोला 480, मेरा 80 का मान तेरा 480, कटा दूं? हम बोले हाँ कटा दो। सर एक का मान कितना होगा बताओ? सर एक का मान होगा अड़सठ अड़तालीस, छह हो गया। सर अब सवाल बोला सर बीस परसेंट लाभ पर बेचना चाहेंगे? हम बोले बीस परसेंट लाभ का मतलब होता है सौ का सामान एक सौ बीस में बेचना, तो सर एक सौ बीस का मान बोलिए ना। हम बोले हाँ बताओ। सर छह गुने एक सौ बीस, तो बरछक बहत्तर का मतलब होता है सात सौ बीस। तो याद रखिएगा अगर बीस परसेंट लाभ पर कमाना चाहते हो तो आपको सात सौ बीस में बेचना पड़ेगा। और ऑप्शन कौन सा है एक बार, ऑप्शन नंबर सी। बात क्लियर हुआ कि नहीं? इस तरीके से इस टाइप के सवाल को आप अप्रोच करो, कभी गलत नहीं हो सकता है, याद रखना इस बात को, ठीक है। चलिए जल्दी से गाइस, जल्दी से अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है। और कोई डिस्टर्बेंस नहीं, जिस तरह पढ़ा रहे हैं चुपचाप पढ़ो, ठीक है। बता देना सबको कि अगर मेरे और तुम्हारे के बीच अगर कोई आया, यानी कि मेरे और वर्दी के बीच में अगर कोई आया तो उसको सीधा ब्लॉक करूंगा, ठीक है। चलो अगला सवाल आइए रहा आपके स्क्रीन पे, तो क्या करें सर देख लीजिएगा। बोले सौ ऑरेंज का खरीदा गया तीन सौ पचास रुपए में और बेचा गया अड़तालीस रुपए पर दर्जन। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है यार, लेकिन उससे उम्दा तरीका बताऊंगा जिसके बाद तुम गलत क्या सपनों में भी गलत नहीं करोगे, ठीक है। सर क्या बताओगे? हम बोले हाँ सुनो, ये खरीद और बिक्री की जो बात होती है ना भैया, इतने वस्तु खरीदे इतना रुपया में, इतने वस्तु इतना रुपया से बेच दिए, इसमें बहुत बच्चे गलत करते हैं। हम बोले सर मेरा तरीका क्या होगा बताओगे? हम बोले एकदम खूबसूरत, देख लो सर सौ ऑरेंज को आप खरीदे हो तीन सौ पचास रुपये में और बेच रहे हो अड़तालीस को पर दर्जन, पर दर्जन का मतलब अड़तालीस में बारह बेच रहे हो। तो यहां पर क्या होता है आप गलतियां इसलिए कर जाते हो क्योंकि यहाँ पे खरीदने वाले नंबर ऑफ आर्टिकल और बेचने वाले नंबर ऑफ आर्टिकल की संख्या अलग अलग है, इसीलिए। तो सर क्या करें? हम बोले इस तरह के सवालों का एक ही ट्रिक मेरे दिमाग में चलता है कि सर सम, वस्तुओं की संख्या को बराबर कर लिया जाए, कभी गलत नहीं होगा। गुड, यहां देख लो फटाफट से, इधर लिख रहा हूं हम आर्टिकल की संख्या और इधर लिख रहा हूं रुपीज, ठीक है। देख लो यहाँ पे सौ ऑरेंज और कितना तीन सौ पचास, तो इधर लिख दो सौ और इधर लिख दो तीन सौ पचास, मतलब खरीदे हो, समझ में आया? हम बोले हाँ। बेचे हो सर अड़तालीस रुपये पर दर्जन, तो दर्जन का मतलब क्या हो जाएगा इधर बारह, इधर क्या हो जाएगा, अच्छा हाँ इधर हो जाएगा रुपीज का मतलब अड़तालीस। क्या बोले? हम बोले भैया नंबर ऑफ आर्टिकल को बराबर करो। सर बराबर करने के लिए क्या करना पड़ता है? बोले एलसीएम। हम बोले ये सौ और बारह को बराबर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, कैसे बराबर करेंगे? हम बोले बड़ा आसान है सर, इसका एलसीएम होता है कितना छह सौ। हम बोले बना दो छह सौ, हम बोले सर छह सौ बना दो, इसको गुना कर दो कितने से, छह से, इसको गुना कर दो कितने से सर पचास से, बारह पंचे साठ होता है। देख लो अब तुमको दिखा दूं, हम बोले हाँ सर बताइए तो। हम बोले देख लो एकदम एक ही तरीका है यार, कोई दिक्कत नहीं, कोई भी सवाल हो आपसे बनेगा। सर छह से गुना कर देंगे तो आर्टिकल क्या हो जाएगा 600 और 35 गुने छह हो जाएगा सत्या इक्कीस का मतलब कितना हो जाएगा, है ना, इक्कीस सौ रुपया। देख लो इक्कीस सौ, डन। सर 50 से गुना कर दें, यहाँ पे हो जाएगा 600 आर्टिकल और यहाँ से गुना करें पचास से अड़तालीस पंचे होता है 240 का मतलब होता है 240 मतलब 2400। अब देख लो प्रॉफिट निकल जाएगा। हम बोले अरे सर अब तो हमें आग लगा देंगे, कैसे सर 2100 में खरीदे और 2400 में बेचे, सर 300 रुपया का लाभ हुआ। अरे रुको, गलत नहीं सर, लाभ कितना हुआ 300। हम बोले लाभ किस पर निकालते हो मेरे भाई? अरे सर लाभ निकालते हैं कॉस्ट प्राइस पर, तो नीचे क्या है 2100 रहेगा, ठीक है, और गुने क्या करेंगे हम लोग 100 कर देंगे, तो भाई कटा दो सात बार में, और यहाँ पे रुक जाओ एक बटे सात गुने सौ। आप में से कितने बच्चे मेरा परसेंटेज का वीडियो देखा है थोड़ा जल्दी से कमेंट कर देना, क्योंकि एक बटे सात का मतलब मैं सौ को भाग नहीं दूंगा। मुझे याद है भैया, क्या सर आपने कहा था, हम बोले क्या कहते बताओ कि सर एक बटे सात दिखते ही लिख देते थे क्या, चौदह सही दो बटे सात परसेंट का लाभ हुआ, तो मतलब बात क्लियर है कि नहीं? तो प्रॉफिट बराबर क्या हो गया चौदह सही दो बटे सात परसेंट। क्यों एक बटे सात का मतलब चौदह परसेंट समथिंग था, तो कहाँ है ऑप्शन भैया देख लो, लाभ हुआ भैया, लाभ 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 यहाँ पर है डी, ठीक है। तो इस तरह से गाइस याद रखिएगा, इस तरह के सामानों क्या करेंगे हम लोग, वस्तु की संख्या को बराबर करेंगे। जल्दी से लिखिए, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे आने वाला, फटाफट से क्या करें, चलिए आइए। क्या बोला, एक दुकानदार को 60 वस्तु को बेचकर 15 वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ मिल जाता है, तो उस दुकानदार का लाभ प्रतिशत क्या होगा? बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, लेकिन वही बात है कि तुम कैसे अभी तक करते आए थे और आज तुम क्या करने वाले हो ये सीखो। क्या बोला ध्यान सुनना, एक दुकानदार ने कितने वस्तु बेच दिया 60, और बेचने पर उसको प्रॉफिट जो है ना 15 वस्तु के सेलिंग प्राइस के बराबर है। मतलब सर अभी तक जितनी सवालें तुम किए हो प्रॉफिट तुमको डायरेक्ट दिया जाता था 10%, 20%, 30%, यहां पर ऐसा नहीं किया। हम बोले क्या किया सर, ये प्रॉफिट को इनडायरेक्टली दिखा रहा है। हम बोले किसके टर्म में सर, यहां पर प्रॉफिट को ये आपको किसके टर्म में दिखा रहा है सर, ये दिखा रहा है सेलिंग प्राइस के टर्म में। तो सवाल शुरुआत करने तरीका बोलूं क्या, देखो कैसे मन में मन में खत्म कर सकते हो सवाल को डायरेक्ट कि पंद्रह बटे पैंतालीस का मतलब एक बार है ना, यहां पर आंसर मार दिए, मतलब पेन कहां चलाएंगे कैसे बताते हैं। अगर प्रॉफिट गाइज आपको सेलिंग प्राइस के टर्म में दिया है तो मान लो कि लोट एसपी ऑफ वन आर्टिकल, मन में चलो एक वस्तु को तुम मान लो कि हम एक रुपया में बेचते हैं, ठीक है, अगर तुम्हारी लाभ को सेलिंग प्राइस के टर्म में दिया तो मान लो कि selling price of one article is one rupees, इसका मतलब रुक जाओ, तो तुम सेल कितना किया 60 वस्तु, इसका मतलब तुम कितना, तो सेलिंग प्राइस कितना हो गया 60। अगर तुम एक वस्तु को एक रुपये में सेल कर रहे हो, तुम ही बताओ ना कि 60 वस्तु कितना हम सेल किए 60। सर इसका मतलब हमारा लाभ हो गया, प्रॉफिट हो गया कितना 15। तो सर 60 में बेचने पर 15 का लाभ हुआ, मतलब तुम्हारा कॉस्ट प्राइस कितना हुआ सर 15 रुपया कम कर दीजिए ना 45। और अभी हमको क्या बोले थे आपको, लाभ परसेंट निकालने के दो ही चीज चाहिए, प्रॉफिट और सीपी से सीपी निकालना बहुत जरूरी था। सर आंसर मार दिए, हम बोले हम मार देंगे। देख लो भैया Profit परसेंट बराबर प्रॉफिट, तो प्रॉफिट कितना है पंद्रह, सीपी कितना पैंतालीस, ठीक है, गुना का क्या क्या दो एक बटे तीन, और एक बटे तीन का मतलब पता है कि नहीं सर कितना होता है तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट का लाभ हुआ। देख पा रहे हो, ये होती है तरीका यार, काहे का पेन चला रहे हो यार, हैं, जल्दी से फटाफट से क्या करो लिख लो, ठीक है। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, एक और उम्दा सवाल, खूबसूरत सवाल, बहुत ही बेहतरीन सवाल है गाइस। इस तरह सवालों को आप गलत करके आते हो। मैं फिर बोलता हूं गाइस, ठोकर आपको पत्थर से लगती है, पहाड़ों से नहीं लगती है। पहाड़ बड़ी होती है, दिख जाती है। इस तरह छोटे छोटे सवालों को तुम्हें दिखाई नहीं पड़ता और आप गलत करके आते हो, ठीक है। एक वस्तु का क्रय मूल्य विक्रय मूल्य से कितना सैंतीस पॉइंट पांच परसेंट कम है तो लाभ प्रतिशत क्या होगा? बहुत अच्छा सवाल है सर। देखिए सबसे पहले आप जो बच्चे परसेंटेज का वीडियो नहीं देखा पहले जाकर देखो और इसका मतलब बताओ। अरे सर 37.5% को अगर हम फ्रैक्शन में ब्रेक करेंगे इसका मतलब क्या होता है? हम बोले तीन बटे कितना होता है आठ होता है। बात समझा कि नहीं? हम बोले हाँ सर। ये बात नहीं समझा तो तुम क्या करोगे, परसेंटेज के नीचे क्या कर लो सौ और कटा के देख लो, तभी उतना ही आने वाला है। लेकिन मैं उस टॉपिक को दोबारा रिवाइज थोड़ा कराऊंगा, बताओ तुम जाके देखो वीडियो, ठीक है, मजा आ जाएगा। परसेंटेज को धांसू तरीके से क्या किया हूं, डील किया हूं। सर सवाल बोल रहा है cost price of an article है ना thirty seven percent less than selling price. इसका मतलब देखिएगा यहां पर एक बात समझ आ रहा है कि नीचे वाला जो टर्म होगा ना वो सेलिंग प्राइस को डिनोट करेगा, देख लीजिए एक बार आप, क्योंकि ये कंपैरिजन सेलिंग प्राइस से किया गया है। इसका मतलब सर अगर सेलिंग प्राइस आठ होगा और फिर मीनिंग ऑफ फ्रैक्शन का मतलब होता है आठ का सैंतीस पॉइंट पांच परसेंट का ही मतलब कितना होता है तीन, मतलब सर आठ का सैंतीस पॉइंट पांच मतलब तीन, मतलब तीन कम है। कौन? कॉस्ट प्राइस, किससे? सेलिंग प्राइस से। बात समझा क्या? और जो नहीं समझा मैं फिर बोलता हूं कि परसेंटेज को एक बार जरूर पढ़ लीजिए आप लोग। तो सर यहां से बात क्लियर हो गया, हम यहाँ सीपी और एसपी बात क्लियर हो गया, देख लीजिएगा। क्यों? क्योंकि सर आठ रुपया अगर क्या रहा होगा कॉस्ट प्राइस, ये सेलिंग प्राइस, तो उसका सैंतीस पॉइंट पांच का मतलब तीन कम है, मतलब रहा कितना होगा कॉस्ट प्राइस पांच। सवाल क्या बोला देखिए, what is the profit percent. तो भैया पेन मत चलाओ तुम लोग। सर पांच का सामान को आठ में बेचते थे, लाभ कितना हुआ? सर लाभ हुआ हमारा कितना तीन। हम बोले किस पर लाभ हुआ तीन बताओ ना। सर कॉस्ट प्राइस पर। कॉस्ट प्राइस कितना है पांच, और गुने क्या कर दोगे तुम लोग सौ, तो पांच से कराओ कितना बारह, बीस बारह, बीस गुने तीन कितना होता है साठ परसेंट का लाभ। बात क्लियर हुआ कि नहीं? तो इस तरीके से गाइज हम लोग आंसर को क्या कर सकते थे, टिक कर सकते थे बिना पेन चलाए। क्लियर हुआ सर? ठीक है सर, आगे बढ़िए। स्क्रीनशॉट लीजिए, एक उम्दा तरीके से प्रॉफिट एंड लॉस को डील करेंगे। मेंस में तो आग लगा दूंगा, फिर बता रहा हूं। मेंस की लेवल तो इससे काफी ज्यादा पढ़ाने वाला हूं, क्योंकि मेंस से क्वेश्चन अच्छे पूछते हैं, ऐसा ही में याद रखिएगा, ठीक है। ये बहुत मजाक में मत लेना मेंस को, पहले एक बार प्रीवियस ईयर के सवाल जो पूछे थे बारह ग्यारह में जो आया था उसको एक बार देख लीजिएगा, उसके बाद आप क्या करें प्रिपरेशन को शुरू करें। प्रीलिम्स के लिए जितना पढ़ा रहा हूँ काफी है। सर बोल क्या रहा सवाल बताओगे क्या? हम बोले बोल पढ़ लेते हैं। मोहन ने इतना रुपये में एक पुरानी कार खरीदी उसने इसकी मरम्मत में बारह हजार एक सौ रुपया खर्च किए, इसकी बीमा के लिए भी इन्होंने क्या किया है ना, इंश्योरेंस करवा लिया, दो हजार चुकाए, इसके बाद उन्होंने इतना में बेच दिए, तो इससे होने वाले लाभ को कि लाभ प्रतिशत क्या होगा। हम बोले सुनो, अभी हम जब चैप्टर की शुरुआत किए थे वहां पे हम क्या बोले थे, जितनी एक्स्ट्रा खर्च होती है वो क्या होती है, कॉस्ट प्राइस में ऐड होती है। अरे एग्जाम्पल याद है कि नहीं कि सौ अस्सी रुपया सामान खरीदे, बीस रुपया का ये दस रुपया का ट्रांसपोर्टेशन दे दिए, दस रुपया नाश्ता कर लिए, और वो दोनों बीस रुपया क्या हुआ था, कॉस्ट प्राइस में ऐड हो गया था। बात समझा? बिल्कुल उसी पर एक सवाल में यहाँ पे रखा भी था। तो खरीदे कितना, देखो सबको ऐड करो तो फाइनल कॉस्ट प्राइस बचेगा। हम बोले रुको, सत्तर हजार पांच सौ रुपये हम खरीदे सर, बारह हजार कितना एक सौ रुपया हम इसको रिपेयरिंग करवा दी जो भी है, है ना, ठीक है सर, ठीक है। इंश्योरेंस के लिए कितना देना पड़ा सर, दो हजार देना पड़ा था, दो हजार। हम बोले सबको यहाँ पर लिखो। अब बोलो सर कितना हुआ तुम्हारा, जीरो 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 छः, ठीक है, और ये हो जाएगा चार और ये हो गया आठ, मतलब ये हो गया हमारा कॉस्ट प्राइस। बात क्लियर है कि नहीं? तो भाई याद रखो, एक ही बात दिमाग में छाप लो, जो बोलूंगा वो सवालों में इस्तेमाल होगा। एक्स्ट्रा खर्च क्या होती है सर, ऐड होती है किसमें, कॉस्ट प्राइस में। तो सर इतना सामान खरीदे थे, हम बोले हाँ सर, बेचे कितना में थे, यहाँ पे देख लो एक बार, मैं आपको बताता हूँ सर। कॉस्ट प्राइस ये रहा, सेलिंग प्राइस ये रहा, देख लीजिए बाबू कितना हम खरीदे थे, चौरासी हज़ार कितना छः सौ में। सर बेचे कितना में थे, सर बेचा गया कितना में, यहाँ पर कहाँ लिखा है भैया, कहाँ लिखे हो, कहाँ लिखे हो, यहाँ पर सतासी हज़ार एक सौ अड़तीस में। तो सतासी हज़ार एक सौ अड़तीस में क्या किए बेचे, तो इसको घटा लो ना यार, जब इसको घटाओगे तुम्हारा क्या निकल जाएगा, प्रॉफिट परसेंट। देख लो यहाँ पे घटा दूँ क्या, हम बोले घटा दो, यहाँ पे आठ हो गया प्रॉफिट, ठीक है, और ये हो जाएगा हमारा कितना तीन, ये हो जाएगा हमारा पाँच, ठीक है, कितना हो जाएगा पाँच, ये हो जाएगा हमारा कितना दो, तो पच्चीस अड़तीस हमारा प्रॉफिट हो गया। और प्रॉफिट निकालते किस पे मेरे भाई, सर निकालेंगे किस पे बोलो, हम बोले किस पे निकालोगे, हैं फोर एट फोर सिक्स और इंटू है ना, इंटू हंड्रेड भी करोगे आप, क्योंकि हमेशा सीपी को नीचे लिखा जाता है, भूलिएगा मत। ये क्या है सर, ये हमारा प्रॉफिट परसेंट है। सर एक बात बताओ, हम बोले क्या सर, ये डबल जीरो को क्या करो, हम बोले टाटा बाय बाय कर दो ना भैया, टाटा बाय बाय कर दो। और ये कितने से कट जाएगा बताओगे क्या, ये कट जाना चाहिए तीन बार में, बताऊं देखो यहाँ पे तीन से कट जाएगा सर, तो इसका मतलब लाभ कितना हो गया, हम बोले तीस परसेंट, नहीं तीन परसेंट सॉरी, तो तीन परसेंट कोई ऑप्शन में है कि नहीं है सर, ऑप्शन नंबर है ना बी, देख लो। तो इस तरीके सवाल कर सकते हो। मैं फिर बता रहा जो ने कहा था उसको एक सवाल भी करा दिया हूँ, ठीक है, और सारे एक सवाल आपके एग्जाम में याद रखिएगा, जितने टाइप के कारण सब एग्जाम में आया हुआ है। जल्दी से स्क्रीनशॉट फटाफट से लीजिएगा। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, क्लियर है क्या सर? सवाल क्या बोला, एकदम आसान सा उम्दा सा सवाल है सर। एक बढ़ई ने एक स्कूटर को इतना रुपये में बेचने पर 10 परसेंट का हानि होती है, तो उसे 82.5 रुपये में बेचने पर कितना परसेंट का क्या हो जाएगी, लाभ या हानि होगी। फिर वही बात बोल रहे हैं, अगर आपको यहां पर सेलिंग प्राइस दिया हुआ है, अगर लाभ पूछ रहा है तो सबसे पहले आपको कॉस्ट प्राइस को निकालना पड़ेगा, नहीं तो गलत कर जाओगे आप। भैया जब कॉस्ट प्राइस है ही नहीं तो, तो कंपेयर किससे करोगे? हम बोले हाँ सर, सर बात तो सही है। हम बोले लो आओ, इतना पर बेचने पर 10 परसेंट का हानि हुआ, पहले रुको सर 10 परसेंट हानि का मतलब समझते हो? हम बोले हाँ, सौ का सामान नब्बे में बेचता हूँ। हम बोले लो देखो निकालो पहले, हमारी सिद्धांत नहीं बदलेगी। सर सौ का सामान नब्बे में बेच दिया, सर सवाल बोला सर नब्बे में नहीं बेच रहे, हम बोले कितना में बेच रहे हो सर, ये सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव बोल रहा है, बोले मेरा नब्बे का मान तुम्हारा सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव के बराबर। सर यहां से एक का मान क्या होगा, सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव अपॉन कितना, नब्बे। सर हमको सौ का मान निकाल देंगे तो क्या निकलेगा, कॉस्ट प्राइस है, उसी की जरूरत है सर, निकाल देते हैं, दो जीरो इधर चिपका दो भैया, देख लो सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव अपॉन कितना हो जाएगा नब्बे गुने क्या हो जाएगा सौ। ध्यान सुन लो, ध्यान से सुन लो फटाफट से। सर ये पॉइंट हटा दीजिए, यहाँ पे एक जीरो आ जाएगा, ये दो जीरो, ये दो जीरो घर गया, नौ से कटा दूं, नौ से कट जाएगा सर, नौ सत्ती तिरसठ है और नौ पचे पैंतालीस मतलब पचहत्तर रुपया। तो सर एक चीज बताइए, ये कॉस्ट प्राइस जो है ना वो निकल गया पचहत्तर। अब सवाल तुम्हें मजा आ जाएगा। अब बोला लाभ परसेंट, बोले को और यहाँ पे फ्रेश देख लो अब सर सीपी निकल गया, हम बोले हाँ, एसपी भी सवाल में दिया हुआ है, सीपी कितना निकला पचहत्तर। ये सवाल बोला सर देखिए कि हम 82.5 में बेचेंगे, हम बोले बहुत बढ़िया वेरी गुड 82.5। हम बोले कितना लाभ हुआ, नया लाभ देख लो आप तुरंत निकाल दो सर, हम बोले नहीं तुरंत, हम बोले पचहत्तर में खरीद करके 82.5 बेचोगे कितना लाभ होगा, अरे सर मुझे लाभ होगा साढ़े सात रुपया का, किस पर, पचहत्तर पर, और गुने क्या करोगे भैया सर सौ, और ये देखो जीरो हटा दो तो सर ये पचहत्तर से पचहत्तर कट गया, दस से जीरो कट गया सर, दस परसेंट का लाभ हो रहा है। देख लो कहाँ पे ऑप्शन है यार, देख लो कहाँ पे ऑप्शन है, दस परसेंट दस परसेंट दस परसेंट, ठीक है। तो देख लो कई बार ऐसा होता है कि आपको सीपी निकालने की जरूरत पड़ेगा तभी आप सवाल को प्रोसीड कर पाओगे। तो इस तरीके सवाल आपको सेम तरीके से बता दिया, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एकदम हमें बोल रहा हूँ कि कहीं पेन उन चलाने का नौबत नहीं आएगा, मतलब है ना एक्स वाई जेड पता नहीं तुम लोग क्या क्या मान लेते हो यार अपना, है ना, है ना, मिलना तो कुछ है नहीं, ठीक है, अपना मान लेते हो तुम लोग। चलो इधर आओ सर, सुनो ये सब सवाल को किस तरह से करोगे, हम बोले एकदम उम्दा सवाल है यार, मजा आ जाएगा सवाल करके। ये सवाल को थोड़ा सा है ना very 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 important कर लो भैया, ठीक है, मजा आ जाएगा सवाल करके, क्योंकि ये सवाल वो है जहां पे तुम गलती करते हो, दिखता बहुत छोटा है लेकिन तुम पता नहीं क्या क्या करके आ जाते हो और तुम्हें गलत करके आते हो, ठीक है, गलत करने नहीं दूंगा मैं तुम्हें, ठीक है। क्या सर बताओगे, हमारे गाड़ी को बेचने पर मोहन को उसके विक्रय मूल्य के तीस परसेंट के बराबर लाभ होता है, तो लाभ प्रतिशत क्या होगा, सुन लो। अभी तक सर हम क्या पढ़ाए थे, हम बोले क्या सर लाभ प्रतिशत हो या हानि प्रतिशत हो हमेशा किस पे निकालते हो सर, कॉस्ट प्राइस पर। लेकिन सवाल अगर बोल रहा है कि नहीं हमें जो लाभ है, अगर सवाल बोल रहा है कि नहीं अपने लाभ को सेलिंग प्राइस पे कैलकुलेट कर रहे हैं, तब तुम क्या करोगे, हम बोले कुछ नहीं। तब तो याद रखिएगा अगर वो ये बोल रहा है कि अगर हम सेलिंग प्राइस पर कैलकुलेट कर रहे हैं तो लाभ है, तो, तो वो उसका तरीका समझते हैं। आइए बात करते हैं, बहुत उम्दा सवाल है। हम बोले पहले समझो कि लाभ का कितना है सर, ये तीस परसेंट है। हम बोले तीस परसेंट को परसेंटेज बदलोगे क्या, अरे सर बड़ा बदल देंगे ना सर, तीस और परसेंटेज के लिए नीचे क्या लाते हैं बोलो सौ, तो क्या लिख देंगे कितना, तीन बटे कितना बोलो, तीन बटे बोलो दस। और याद रखिए मेरे भाई, कभी भी याद रखिए कोई परसेंटेज को बदलते हो तो अगर नहीं कुछ बोला जाता तो नीचे वाला हमेशा कॉस्ट प्राइस होता, नहीं कुछ बोलेगा तो क्यों? क्योंकि हम लोग ऑलरेडी समझते हैं सर कि प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट को सीपी पर कैलकुलेट करते हैं, लेकिन यहां पर सवाल ऐसा नहीं बोला, ये बोला एसपी पर करते हैं। तो याद रखिए नीचे वाला टर्म हो जाता है हमारा सेलिंग प्राइस, ठीक है, याद रखिएगा। और सर यहां पर लाभ है तो ये तीन क्या हो जाएगी, लाभ है। तो आपसे खुद से सवाल करो ना भैया कि दस रुपया हम बेच रहे हैं और तीन रुपया का लाभ हो रहा है तो खरीदे कितना होंगे? तो सर यहां से जो खरीदे होंगे देख लो यहाँ पे, तो सर यहां से जो खरीदे होंगे वो हमारा सीपी निकल गया सर कितना, देखो ना दस में बेचकर तीन का लाभ कमाएंगे, मतलब सीपी कितना हो जाएगा हमारा सात हो जाएगा। बात क्लियर हुआ कि नहीं? कितना हो जाएगा सात। तो सर कॉस्ट प्राइस निकाल लेंगे, क्यों? क्योंकि यहां पर पूछा था अब लाभ परसेंट बताइए ना, लाभ परसेंट निकालेंगे तो किस पे सीपी निकालना पड़ेगा कि नहीं बताओ? तो सर बताइए लाभ परसेंट क्या होगा, हम लो तुम्हारे सामने कैलकुलेट कर दूं, यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं बताओ? ठीक है, परसेंट बदल दो, ये नीचे वाला दस हो गया मतलब एसपी, ये तीन हो गया प्रॉफिट, तो दस का सामान बेचे और तीन रुपया का लाभ का साथ में खरीदे होंगे। सर देखिए प्रॉफिट परसेंट क्या होगा, हम बोले क्या हो जाएगा सर, प्रॉफिट प्रॉफिट तीन है, अपन कितना होगा सेवन गुने क्या हो जाएगा सौ, और इसको कैलकुलेट करोगे तो एक बटे सात का मतलब चौदह सही दो बटे सात गुना तीन कर लो, चौदह या बयालीस सही कितना छः बटे सात, तो सर आंसर हो जाएगा बयालीस सही छः बटे सात प्रतिशत का लाभ होगा। ठीक है, तो अगर ये आदमी अगर अपनी प्रॉफिट को एसपी पर कैलकुलेट ना करके अगर वो सीपी पर करता तो उसको लाभ तीस परसेंट ना होकर कितना होता मेरे भाई, forty two is to six by seven percent. कौन सा ऑप्शन है गाइस? ऑप्शन नंबर ए। जल्दी से टिक करिए। ठीक है, अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आने वाला है। ठीक है, अगला सवाल सर आपके स्क्रीन पे ये रहा और उम्मीद करते हैं कि और भी तो आप लोग एंजॉय करते हुए आगे निकल जाओगे। ठीक है, तो सर ये हमारा सेलिंग प्राइस क्या बोला देख लो, यदि पचास वस्तुओं का विक्रय मूल्य चालीस वस्तुओं का क्रय मूल्य के बराबर है। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, उम्दा सवाल है, बहुत मजा आएगा सवाल को करके, बिलीव करो आप इस बात को, समझा सर? हाँ सर बिलीव हो गया, गुड। देखिए जितना बोले उतना करना, तुम लोग पेन क्यों चलाते हो यार? सर सेलिंग प्राइस पचास आर्टिकल का, बोले हाँ ठीक है, सेलिंग प्राइस ऑफ पचास आर्टिकल बराबर होगा, बराबर का साइन दे दिए सर, किसके बराबर? Cost price of forty articles, very good, हो गया। सर क्या करें, रेशियो बना लें? बोले बनाना ही पड़ेगा, इसमें कोई शक है सर। जीरो से जीरो को निपटा दिए सर, सीपी को नीचे लाएंगे डिवाइड होगा, पांच को उधर जाके डिवाइड हो जाएगा, बराबर के साइड जो लेफ्ट साइड में इंटू में बराबर को जाके क्या होता है डिवाइड, तो सर इधर लाइएगा तो सर एसपी अपॉन सीपी और बराबर क्या होता भाई सर, ये हो जाएगा कितना चार, ये हो जाएगा हमारा कितना हो जाएगा पाँच। ठीक है, देख लो ना, इसका मतलब सर क्या हो रहा है बताओगे? हम बोले अरे यार ये तो हमको सर लॉस दिख रहा है सर। हम बोले क्यों? देखो तो सुनो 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 क्यों ऐसा हुआ है अब समझिएगा सर। पांच रुपये हम खरीद के तुम चार में बेच रहे हो, देखो ना सीपी हमारे हिसाब से कितना पांच और एसपी कितना हो गया चार, तो पांच का सामान को तुम चार में बेचोगे तुमको नुकसान होगा कि नहीं? हम बोले हाँ सर नुकसान तो हो गया। हम बोले देखो ए लॉस हो गया, लॉस कितना हुआ सर, एक का लॉस हुआ, किसमें हुआ एक का लॉस, पांच का सामान चार में बेचूंगा एक रुपया का लॉस हुआ। सर निकालेंगे कैसे loss percent? Sir loss percent चाहिए तो सर पांच क्यों सीपी पर निकालते हैं और सीपी कितना है पांच और एक बटे पांच और गुने क्या कर देंगे सौ, तो सर कट जाएगा कितना बार में बीस बार में, तो सर बीस परसेंट की क्या हो गई हानि हुई, हानि हानि लॉस। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन है गाइस देख लो, बीस परसेंट की लॉस है ना, ऑप्शन में यहाँ पे देख लीजिए। ठीक है, टिक करिए आगे बढ़िए फटाफट से, देख पा रहे हैं।
तो इस तरह सवाल किया जाता है यार, सीधा रेशियो पढ़े तो रेशियो का इस्तेमाल करो ना मेरे भाई। अगर आपको बोलते सर रेशियो नहीं पढ़े तो आपको पहला वीडियो रेशियो का मिलेगा, याद रखिएगा, ठीक है। मैं अर्थमेटिक पोर्शन को पहले कवर कर रहा हूँ, फिर हम लोग नंबर सिस्टम वगैरह पे आ जाएंगे। और आप में से सुनो, ध्यान से सुनिएगा, आप में से बहुत सारे बच्चे जो अभी लगता है सर नंबर सिस्टम पहले पढ़ा दो, तो मैं आपको बता दूं कुछ दिन पहले से अभी आपको है ना क्वेश्चन क्वेश्चन सेशन प्रोग्राम जो था वो हम लोग स्पेशली जो है ना छत्तीसगढ़ के अंदर जितने भी एग्जाम हुए उसको क्या किए हम कवर कर रहे हैं। अगर आपको नंबर सिस्टम का पहला वीडियो मिल जाएगा, याद रखिएगा, डिविजिबिलिटी पे अलग बना दिया हूँ, है ना, आपको यूनिट डिजिट पे अलग बना दिया हूँ, रिमाइंडर पे अलग बना दिया, नंबर ऑफ ट्रेलिंग जीरो पे अलग बना दिया है कि देख लो, प्ले स्टोर में सर्च करना कि डिविजिबिलिटी By Mithun Sir, ठीक है, आपको मिल जाएगा। तो न, हम इधर अर्थमेटिक शुरू कर दिया हूँ एसआई के लिए, और आप लोग नंबर सिस्टम वहां से पढ़ लो, बहुत डिटेल पढ़ा दिया हूँ, मुझे लगता है उससे बाहर कभी नहीं आ सकता, कोई एग्जाम में नहीं आ सकता, ठीक है। और ये मत बोलना सर एसआई के लिए कोई अलग क्वेश्चन होता है, भाई पूरा व्यापम का एक सवाल डिस्कस कर दिया हूँ, ठीक है, अभी भी बता रहा हूँ, ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा, वेट मत करना, ठीक है, जा कर लेना, देख लेना। वहां पर एलसीएम एचसीएफ सब पढ़ा दिया हूँ, एलसीएम को दो दो पार्ट में, एचसीएफ को दो पार्ट में बिना पेन चलाए कैसे करते हुए बता दिया हूँ, वहां पर सर्च इंडेक्सेस पढ़ा दिया हूँ, देख लेना, ठीक है। चलिए अगला सवाल गाइस आपके स्क्रीन पे ये रहा। सर कौन सवाल है देख लीजिए फटाफट से। सर सवाल क्या है देखते हैं। बोला सर देखिए रमन एक वस्तु को कुछ हानि पर है ना छत्तीस हजार में बेच दिया, और यदि वह इसे चौवन हजार में बेचने में बे, बे, अच्छा चौवन हजार रुपये में बेचता तो क्या होता, उसका लाभ जो है सो हानि के दो गुने होते। बहुत उम्दा सवाल है, बहुत उम्दा सवाल है मेरे भाई, कैसे तुम करते हो पता नहीं आज तक, लेकिन हम जो तरीका बताएंगे वो आपको सीखना चाहिए, ठीक है। कैसे बताऊंगा चलो बता देते हैं, देख लो। सवाल बहुत सिंपल भाषा, सर अपना भाषा में समझा दो। हम बोले सुनो, तुम अगर छत्तीस हजार में बेचोगे तुमको लाभ होगा। सर कितना लाभ होगा? हम बोले हमको नहीं है पता ना तुमको पता। और अगर तुम इसको छत्तीस हजार के जगह पर अगर गाइज चौवन हजार में बेचते तो तुमको लाभ होता, लेकिन कितना लाभ होता सर? पहले जितनी हानि होती थी उसका दोगुना इसको क्या होगा मेरे भाई, प्रॉफिट होगा। तो सर सवाल बोला है कि उसका लाभ क्या बोला, उसका क्रय मूल्य बताओ यानी कॉस्ट प्राइस बताओ। बस तुम इतना बताओ कि प्रॉफिट के केस में सेलिंग प्राइस बड़ी होती है और लॉस के केस में सेलिंग प्राइस छोटी होती है। सर इसको कैसे करने वाले हो? हम बोले रेशियो, दूसरा मेथड नहीं। पहले बीच में तुम क्या लिख दो, कॉस्ट प्राइस सर लिख दिए। हम बोले जब लाभ हुआ है चौवन हजार तो चौवन हजार में बेचने पर मतलब चौवन हजार सेलिंग प्राइस तो ऊपर रहेगा, बड़ा होगा, तो बड़ा को ऊपर रख रहा हूँ, छोटे वाले को नीचे रखूंगा। तो सर चौवन हजार को यहाँ लिख दो ना, क्योंकि ये बड़ा है, इसको बड़ा होगा ना सर। हम बोले हाँ बड़ा होगा, उसमें कोई शक ही नहीं है। सर ये छत्तीस हजार सेलिंग प्राइस है, हम बोले हाँ, लेकिन ये लॉस वाला मतलब क्या होगा, कॉस्ट प्राइस छोटा होगा, तो छत्तीस हजार को यहाँ लिख दो। बात समय आए कि नहीं? हम बोले हाँ। सुनो सर सीपी और एसपी का डिफरेंस देख लो बाबू यहाँ पर, क्योंकि ये लॉस वाला है ना, तो सीपी और सीपी और एसपी का डिफरेंस को लॉस बोलते हैं बाबू, क्या बोलते हैं, लॉस। बहुत बढ़िया सर, ये एसपी और ये सीपी के डिफरेंस को क्या बोलते हैं हम लोग सर, ये डिफरेंस कितना है बोलो, ये डिफरेंस इधर लिख दूं ज्यादा बेटर होगा।
ठीक है, ये ध्यान सुनिएगा सर, ये हो जाएगा हमारा कितना, ये हो जाएगा हमारा प्रॉफिट। क्या हो जाएगा ये हमारा प्रॉफिट। बात क्लियर है, देख लो ना, एसपी और सीपी के डिफरेंस को प्रॉफिट बोलते हैं और सीपी और एसपी डिफरेंस को लॉस बोलते हैं। सवाल बोला था क्या, बोले क्या सर प्रॉफिट लॉस से दो गुना है, मतलब ये दो है तो ये लॉस कितना होगा, एक होगा। बात समझा कि नहीं? सवाल ये बोला था प्रॉफिट जो लॉस से दो गुना है मतलब दो होगा। सुनो, ये यहां से यहां तक की गैप को दो और यहां से यहां तक गैप को एक, तो यहां से यहां तक टोटल गैप कितना हो जाएगा भैया? सर ये टोटल गैप होगा हमारा कितना, तीन के बराबर। और सवाल बोला भैया तीन नहीं होगा, बोले कितना सर चौवन हजार में घटा दीजिए ना, कितना छत्तीस हजार। तो सर घटाने बाद ये गैप हमको मिल रहा है अठारह हजार। हम बोले यार हमको तो तीन मिल रहा है, तो रेशियो के हिसाब से मिल रहा है भैया तीन, और इसका दोनों का डिफरेंस करके देख लो तो मिलेगा अठारह हजार। मतलब सर ये तीन का मान ही कितने के बराबर होगा, अठारह हजार के बराबर होगा। यहां से देख लो भैया तीन से कटा दो, एक रेशियो का मान कितना हो जाएगा बोलो सर, एक का मान हो जाएगा छह हजार। तो सर यहां से दो तरीका से कॉस्ट प्राइस निकालें, क्या देख लो, दो का मतलब बारह हजार तुमको निकल गया प्रॉफिट, तो या तो बारह हजार इसमें कम कर दो तो तुम्हारा कॉस्ट प्राइस निकल जाएगा। देख लो क्यों, एक का मान छह तो दो का मान कितना हो जाएगा देख लो ना बारह हजार। तो सर बारह हजार कम कर लो ना, तो बारह हजार कम करें कितना हो जाएगा बयालीस हजार। तो देख लो यहाँ पे तुम्हारा बयालीस सौ था, क्या हम एक जीरो एक्स्ट्रा चिपका रहे थे क्या, ठीक है देख लेना एक बार जीरो से एक्स्ट्रा चिपक गया तो बयालीस हजार हो जाएगा। ठीक है, एक बार और भाई एक बार बताओ सर, हम बोले हाँ सुनो, एक तरीका था कि प्रॉफिट को निकाल के सौ की सेलिंग प्राइस घटा दिए, और दूसरा तरीका ये था कि ये लॉस दिख रहा है एक, एक का मान कितना हो जाएगा छह हजार, तो तुम छह हजार जोड़ भी सकता है कि सर छत्तीस हजार में खरीदे छह हजार का नुकसान हो गया, मतलब छह हजार जोड़ दोगे तो बयालीस हजार तुमको मिल जाएगा। ये जो तरीका तुम्हारा उम्दा तरीका था, यहाँ पे एक जीरो चिपका देना, गलती से क्या हो गया है ना, वो हम एक जीरो कम कर दिए थे। ठीक है, ये सर तरीका क्लियर हो गया क्या सर, क्या गैप को गैप के बराबर करना है। सर हमारा बेसिक तरीका वो एक्स वाला क्या होगा, हम बोले बताते हैं, लेकिन उसको इस्तेमाल मत करना, पेपर में इस्तेमाल मत करना। ठीक, चलिए एक सिंपल तरीका है यार। चलो प्रॉफिट लॉस को देखने का नजरिया बदलो मेरे भाई, तब तो मजा आएगा पेपर में। क्या हम बोले सुनो बता देते हैं, प्रॉफिट और लॉस का जो है रेशियो कितना बाबू, टू इस टू कितना है, वन है। ध्यान सुनना जो बता रहे हैं सर, प्रॉफिट बराबर क्या होता है सर, प्रॉफिट बराबर होता है सेलिंग प्राइस है ना, तो सेलिंग प्राइस वन ले लेता हूँ और ये हो जाएगा हमारा कॉस्ट प्राइस। और सर लॉस बराबर क्या होगा, हम बोले कॉस्ट प्राइस और माइनस सेलिंग प्राइस दूसरा वाला ले लेंगे। ठीक है, और ये इसका रेशियो कितना दिया बाबू, दो बटे कितना होगा एक। ठीक है, यहाँ पे रख दूं, हम बोले हाँ सर, ये यहाँ पे देख लो, ए ये तीन तीन जीरो बाद में चिपका देना, अभी हटा दो, अब ये तीन तीन जीरो को हटा दो, बाद में चिपका देना, कि मुझे पता है सर ये जीरो से ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो सर पहले वाला सेलिंग प्राइस कितना था, हम बोले चौवन रहा है, माइनस का बाबू कितना CP, sir CP minus sir last ये हानि वाला कितना सेलिंग प्राइस सर छत्तीस है, और इसका रेशियो देख लो बाबू दो बटे कितना हो जाएगा एक है। सर ये क्रॉस मल्टीप्लाई कर लूँ, हम बोले हाँ कर लो, तो जब क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा चौवन माइनस हो जाएगा सीपी, बहुत बढ़िया सर दो से गुना करूँ, हम बोले हाँ सर दो सीपी और माइनस छत्तीस दूनी क्या हो जाएगा बहत्तर। अब कुछ नहीं करना, बहत्तर को इधर ले आओ, इसको इधर लाओ, इधर सीपी को उधर भेज दो। ठीक है सर, एक सीपी उधर जाके दो में क्या होगा जुड़ जाएगा, तो क्या हो जाएगा देख लो, एक पेन उधर मत चलाना, उसको इधर भेजो, हो जाएगा सर तीन सीपी ठीक है, और बराबर बहत्तर इसमें जोड़ दो ना सर, बहत्तर जोड़ दे, हम बोले हाँ, तो सर चौवन प्लस बहत्तर कितना हो जाएगा, हम बोले कितना हो जाएगा, सात पाँच बारह प्लस कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा एक सौ छब्बीस। तो सर क्या करें, तीन से करा दे, हम बोले तीन से करा दो, तो तीन से कराओ कितना होगा, चार गुने छः है ना बयालीस, तो ये चा-, चार और तीन से कराओगे दो बार बयालीस आ गया कि नहीं आ गया। तो सर इस तरह से आपका यहाँ से सीपी कितना आ जाएगा बयालीस। अब बयालीस पे तुम तीन जीरो जो हटाया था उसको चिपका दो तो आंसर आ जाएगा, देख पा रहे हो कि नहीं। तो इतना लॉन्ग प्रोसेस है तुम लोग करते आए हो, देख लो, करोगे नहीं करेंगे सर, तो कौन तरीका है जो अभी हम बताए, ठीक है, वीडियो को बार बार देखना, ठीक है। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे मेरे भाई ये रहा, देख लीजिएगा, एक उम्दा सवाल है, कैसे डील करता है ये बात करते हैं। प्लस सर एक विक्रेता, एक विक्रेता ने क्या किया, पंद्रह सौ रुपये की दर से दो मैंने मेजे बे-, बेची है, बहुत बढ़िया, पंद्रह सौ रुपया की दर से, बढ़िया, ठीक है, लिखा है यहाँ पे seller sold two mangoes at the rate of कितना fifteen hundred, among them there are twenty percent profit on the one articles and twenty percent loss on the है ना अदर आर्टिकल। सुन लो, his profit और loss percent in this transaction. सुन लिए भैया, यहाँ पर लिखा है कि इस रेट ऑफ पंद्रह का मतलब है कि सेलिंग प्राइस दोनों का क्या रहा, पंद्रह पंद्रह सौ रहा है, मतलब सेलिंग प्राइस दोनों का क्या है बोलो सेम है, क्या है सेलिंग प्राइस क्या है दोनों का सेम है। अगर याद रखिए प्रॉफिट एंड लॉस में अगर तुम्हारी सेलिंग प्राइस सेम है और प्रॉफिट परसेंट और लॉस परसेंट अगर तुमको क्या दिया है, अगर दिया हुआ सेम, तो कुछ नहीं करना है, आपकी फॉर्मूला लगा देना क्या, तो आंसर हमेशा क्या होगा, देख लो आंसर क्या होगा, हमेशा होगा लॉस परसेंट, क्या होगा हमेशा होगा लॉस परसेंट, लॉस परसेंट बराबर होगा क्या, कुछ नहीं करना, समझना कुछ नहीं करना है, हमेशा लॉस होगा। कुछ जो टर्म दिया ना, बोले ऐसा कितना दिया, बोले बोले बीस, देखो यहाँ पे डायरेक्ट यहाँ पे क्या करना, बीस का क्या कर लो स्क्वायर कर दो और डिवाइड किससे करना तुम लोग, ठीक है सौ से, तो क्या हो जाएगा देखो चार सौ बटे क्या हो जाएगा सौ और कटा देना, मतलब चार परसेंट का लॉस, देख लो चार परसेंट लॉस, ठीक है, याद रखिएगा ये बात। डायरेक्ट क्या करना, क्या सर लॉस के देखो जो डेटा है ना ये बीस, इसका स्क्वायर करके सौ से भाग देना, डायरेक्ट आंसर मिल जाएगा। बात समझ आया कि नहीं, ये कब करोगे, हालांकि इसका डिटेल जब एसआई का मेंस का बैच आएगा वहां पे डिटेल कराऊंगा इसको, क्यों हुआ क्यों ऐसे हुआ, अगर मान लो इसको हम नहीं लगाना चाहेंगे तब क्या करेंगे, तो क्या कर सकते हैं हम बताएंगे आपको, ठीक है। चलिए ये बात क्लियर हुआ सर, लॉस चार परसेंट कहाँ पे दिया है यहाँ पर, ठीक है। एक और बात, इसको एक और तरीके से चाहो तो सक्सेसिव लगा दो। पिछले क्लास हम लोग क्या देखे थे परसेंटेज, सर परसेंटेज में सक्सेसिव तरीका बोले थे हम, बोले हाँ क्या, देखो यहाँ पे, यहाँ पे x प्लस वाई और प्लस x गुने वाई बटे कितना सौ, ध्यान से देखना, बस प्रॉफिट को प्लस लिखना लॉस को माइनस लिखना। सर प्लस प्रॉफिट मतलब प्लस बीस माइनस लॉस बीस और प्लस बीस गुने माइनस बीस और बटे सौ, इससे भी तुम्हारा आंसर क्या हो जाता आ जाता। सर ये तो दम तोड़ दिया, बोले ये जीरो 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 कट जाएगा तो बराबर क्या होगा माइनस का चार, माइनस दिखाती है लॉस और चार दिखाती है लॉस ऑफ फोर परसेंट, ठीक है। तो क्या हो जाएगा लॉस ऑफ कितना भाई फोर परसेंट। बात क्लियर हुआ क्या? ये भी एक तरीका हो सकता है जिससे आप बात कर सकते हो, लेकिन डिटेल मेथड आपको नहीं करनी है, बुक्स के तरीके को नहीं लगानी है, ठीक। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा।
एक और खूबसूरत, एक साइकिल को बोला, ए ने एक साइकिल को ए को बेचा, बी ने बीस को बीस परसेंट पे बेच दिया, है ना, और सी ने पच्चीस परसेंट के लाभ पर क्या किया, दो सौ पच्चीस रुपए के खरीद लिया। हम बोले इस तरह सवाल करने के कितने तरीके हैं? हम बोले कई तरीके हैं, और आपको जो तरीका बता रहा हूँ वो धांसू तरीका सीख लो, ठीक है। दो तरीके से आपको सॉल्व किया जा सकता है, दिखाते हैं दोनों तरीका। सर ए बी और सी, हम बोले हाँ, ए ने बी को बेचा, बी ने सी को बेचा, सी ने सो खरीद लिया, बहुत बढ़िया। सर पहले बार किसने खरीदा होगा, ए ने। हम बोले कितना, हम बोले मान लो सौ रुपये में खरीदा होगा ए ने, कितना में खरीदा होगा मेरे भाई, कितना, सौ में। ए ने बीस परसेंट लाभ पर बेचा है, देख लो बीस परसेंट के लाभ पर। सर बीस परसेंट लाभ का मतलब इन्होंने एक बी को कितना बेचा होगा, एक सौ बीस, और बी ने क्या किया, सी को पच्चीस परसेंट के लाभ पर बेचा। तो भैया बी ने सी को बेचा पच्चीस परसेंट के लाभ पर, सर एक सौ बीस का पच्चीस परसेंट मतलब एक बटे चार निकालो कितना होगा, तीस, तो तीस में जोड़ दो मतलब कितना बेचा होगा बोलो, डेढ़ सौ में बेचा होगा, निकाल के देख लो। पच्चीस परसेंट का मतलब एक बटे चार किसका, एक सौ बीस का, तो एक सौ बीस है ना, और चार से भाग दोगे तीस आएगा, तीस जोड़ दो। तो हमारे हिसाब से सर सी ने कितना में खरीदा, डेढ़ सौ रुपया में, और सवाल बार नहीं, नहीं सर सी डेढ़ सौ में नहीं खरीदा, कितना में खरीदा है सर, सी ने कितना में खरीदा है बोलो, इंग्लिश में कट गया लगता है, हिंदी में लिखा है दो सौ पच्चीस रुपया दे करके। तो बोला था सर साइकिल जो है सो, तो साइकिल का मूल्य क्या है, तो सौ रुपया माने थे, रुक जाओ, देखो यहाँ पे कैसे निकालते हैं बिना पेन चलाए। एक सौ पचास का मान कितना दिया, दो सौ पच्चीस, समझिएगा सर एक का मान कितना देगा सर, दो सौ पच्चीस बटे डेढ़ सौ। सर हमको कीमत चाहिए मतलब सौ रुपये चाहिए, सौ का मान निकाल दीजिए ना भैया, तो सौ का मान यहाँ देख लो, कैलकुलेशन कर दूं, हम बोले हाँ सर दो सौ पच्चीस दिख रहा है कि नहीं आप लोग को, सर कैसे नहीं दिखेगा बताओ सर, ये एक सौ पचास और ये गुना क्या करोगे सौ, बस पेन मत चलाना, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस से कटाओगे कितना छः बार में, उम्मीद करता हूँ ये कट जाएगा कि नहीं कटेगा, नहीं कटेगा तो रुको जाओ, तीन से कराओ कितना, देखो यहाँ पे दो से कराओ तीन बार में, और दो से कराओ दो बार में, और तीन से कट जाएगा ये पचहत्तर बार में, ठीक है पचहत्तर बार में। तो देखो पचहत्तर गुने दो कितना होता है सर, पचहत्तर गुने मतलब डेढ़ सौ होता है, तो देख लो डेढ़ सौ कहाँ पे है, कौन सा ऑप्शन है डेढ़ सौ, ये वाला देख लो, ठीक है। तो सिंपल बात है, हमारे हिसाब से सी ने एक सौ पचास में खरीदा और इन्होंने बोला कि नहीं सर ये दो सौ पच्चीस में खरीदा, हमारा एक सौ पचास तुम्हारे दो सौ पच्चीस के बराबर, एक का मान निकालेंगे और ये सौ का मान निकाल के सवाल को हमने क्या करेंगे, बना देंगे। सर एक और तरीका कोई बताने वाले थे, क्या बताने वाले थे, हमने सुनो इसको लिख लिया, हम बोले सर स्क्रीनशॉट ले लो, देखिएगा जल्दी करो, सेशन लंबा ना खींचे करेंगे हम लोग, ठीक है। आइए देखिए फटाफट से सर, मान लो कि इसका प्राइस पी था सर, फिर मतलब बीस परसेंट लाभ का मतलब क्या होता है, हम बोले एक सौ बीस बटे क्या कर देना बोलो सौ। सर सी ने सी को फिर बी ने कितना कमाया पच्चीस परसेंट, हम बोले इसका मतलब होता है एक सौ पच्चीस बटे कितना सौ, और फाइनली तुम बेच कितना दिया दो सौ पच्चीस में, ठीक है। तो यहाँ से जब सॉल्व करोगे तो पी का मान तुमको यहाँ से भी कितना निकलने वाला है डेढ़ सौ। ये भी एक उम्दा सा तरीका है, बस कैलकुलेशन जितना जल्दी फास्ट चाहो तो कर सकते हो। डन। अगला सवाल गाइस, चलिए आगे मुलाकात करते हैं आपको एक बहुत ही खूबसूरत आसान सवाल के साथ। सर क्या बोलेंगे, हम बोले हाँ बोलो। एक हलवाई अपने सामान के है ना क्रय मूल्य पर ही क्या है क्या बेचता है, परंतु एक किलोग्राम में से नौ सौ ग्राम तोलता है। अरे भैया सुनो, चीटिंग हुआ है तुम्हारे साथ कभी?
कोई चीटिंग की है या किया है कोई बोलो? सर हुआ है। अरे हम उस चीटिंग की बात नहीं कर रहे भैया, हम दुकानदार वाले की कर रहे हैं, तुम लोग जो है ना पता नहीं क्या क्या समझ जाते हो। अरे भैया दुकानदार वाला समझते हो? अरे अभी जो वेट करता है, हाँ एक किलो की जगह पे नौ सौ ग्राम तोल देता है, उसको एक किलो बना देता है, उसकी बात कर रहे हैं हम लोग। सर इस तरह सवाल बनाने तरीका बोलोगे? हम बोले सुनो, बोलो एक, एक इस तरह सवाल चीटिंग पे अलग से ऐसा ही में, हालांकि आपको मेंस में पूछने ज्यादा चांस है, प्रीलिम्स में थोड़ा है ना पूछता है आसान सवाल, इसे आसान करा रहा हूँ, ठीक है, सेशन चलाऊंगा। कुछ नहीं, हम बोले भैया हम गए थे एक किलो खरीदने, मतलब एक किलो में कितना ग्राम होता है? हजार ग्राम। हमको दिया कितना है बताओगे? सर नौ सौ ग्राम। हम बोले कितना का लाभ कमाया है? सर वो बंदा लाभ कमाया सौ ग्राम, देख लो सर सौ ग्राम किस पर? कोई बोल रहा है सर हजार ग्राम पर। हम बोले चुप हो, हजार ग्राम पर। तो सर कैसे करोगे? हम बोले एक बात बताए थे प्रॉफिट वगैरह। हम बोले सर प्रॉफिट के केस में सेलिंग प्राइस बड़ी होती है और कॉस्ट प्राइस छोटी होती है, इसमें छोटा कौन दिख रहा है? नौ सौ। सर क्यों? क्योंकि वो लाभ को हमेशा कॉस्ट प्राइस पर निकालते हो भैया, तो कॉस्ट प्राइस कितना? नौ सौ, तो नौ सौ पर निकाल नहीं देंगे और गुने क्या कर देंगे? सौ। भैया जीरो जीरो हटाओ, सर एक बटे नौ का मतलब कल याद करवा देते हैं, ग्यारह सही एक बटे नौ परसेंट क्या हो जाएगा, इसको लाभ हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन है भैया, कहाँ है? ग्यारह सौ एक बटे नौ परसेंट, ऑप्शन नंबर कौन सा देख लो। तो ये सब सवाल को पेन चलाने की क्या जरूरत है, देखो और फूक दो, खत्म। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे गाइज ये रहा, और जल्दी से कोशिश करो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ इस सवाल को कैसे बनाओगे। देखिए यहाँ पे अब आ गया डिस्काउंट, अब अब क्या आ गया डिस्काउंट, क्या आ गया डिस्काउंट, ठीक है। तो सर डिस्काउंट का फॉर्मूला कुछ होता है क्या? हम बोले हाँ फॉर्मूला भी होता है, लेकिन फॉर्मूला हम क्यों पढ़ें, हम क्यों पढ़ें भैया, नहीं पढ़ेंगे। सर नेट डिस्काउंट देखो, दो डिस्काउंट दिया जाए तो नेट डिस्काउंट निकालने फॉर्मूला होता है क्या? हम बोले सुन लो, पहला डिस्काउंट मान लो है ना, पहला डिस्काउंट ऐसे मान लो, इसको बता देते हैं हम। हाँ सर सुनो यहाँ पे, हम्म सर फर्स्ट डिस्काउंट मान लो डी वन है, हम बोले बहुत बढ़िया। सर सेकेंड डिस्काउंट जो है ना, सेकेंड डिस्काउंट जो है क्या है बराबर सर डी टू है, तो नेट डिस्काउंट क्या होगा? हम बोले सुनो बाबू, नेट डिस्काउंट परसेंट जो होगा ना उसका फॉर्मूला क्या होता है समझ लो सर, डी वन प्लस बाबू D two minus D one गुने डी टू बटे सौ। सर इसको नहीं निकालना चाहेंगे तो अभी हम आपको ओरल बता सकते हैं, लेकिन ये तरीका सीख लो, ज़्यादा है ना आसान हो जाएगा तुम्हारे लिए। तो डायरेक्ट रख दो, बोला सर दो सक्सेसिव डिस्काउंट बीस परसेंट और दस परसेंट है तो इक्विवेलेंट डिस्काउंट क्या होगा है ना, विच है ना, विच वन ओनली डिस्काउंट। हम बोले चलो चिपका दो। बोला सर दोनों को मिला कितना होगा, देखो ये हो जाएगा बीस प्लस दस, ठीक है बाबू, माइनस बीस गुने बाबू कितना दस और बटे कितना सौ। सर जीरो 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 को घर भेज दो, हम बोले भेज दिए। सर इधर हो जाएगा तीस, उधर हो जाएगा कितना दो कम कर दो, मतलब नेट डिस्काउंट बाबू कितना हो गया तुम्हारा अट्ठाईस परसेंट। सर कोई है कि नहीं ऑप्शन में? ऑप्शन नंबर बी। बात क्लियर हुआ क्या? ठीक है सर और भी कोई तरीका होगा? हम बोले हाँ तरीका तो है, तरीका तो है मेरे भाई, तू बोलो तो हम बता देते हैं, इसको जल्दी से छाप लो। सर फार्मूले से हमको नफरत हो गया, हम बोले हमको भी नफरत है, ठीक है। तो क्या करें, हम बोले सुनो मान लो कोई सामान सौ रुपया का है, सौ पे डिस्काउंट करो, हम बोले सर पहले पे कितना डिस्काउंट दिया तुम देख लो बीस परसेंट, तो बीस परसेंट कम कर दोगे, बीस परसेंट कम करने सामान कितना मिला अस्सी। बस सक्सेसिव डिस्काउंट का इतना मतलब समझ लीजिए कि जितना पे तुमको डिस्काउंट मिल गया अगला डिस्काउंट उसी पर देगा, मतलब अगला डिस्काउंट सौ पर नहीं अस्सी पर मिलेगा, क्योंकि एक बार तुमको डिस्काउंट दे चुका है। तो अब जो दस परसेंट निकालोगे भाई किस पे निकालोगे, अस्सी पे निकालोगे, तो अस्सी का दस परसेंट कितना होता है भैया, आठ कम कर दो, मतलब सर सामान कितना मिल गया बहत्तर में। तो तुम मुझे बताओ कि बहत्तर रुपया तुमको देना पड़ा, तो तुम बताओ सर सौ का सामान था तुम बहत्तर रुपया दिया, तो, तो, तो डिस्काउंट कितना मिला बोलो अट्ठाईस, और सौ पर अट्ठाईस परसेंट का मतलब डिस्काउंट कितना हो जाता है अट्ठाईस। देख लिया कि नहीं बताओ। तो ये तरीका हो गया डिस्काउंट को बिना फॉर्मूले का भी कैलकुलेट करने का। डन। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, कुछ डिस्काउंट के खूबसूरत लम्हे। ठीक, चलिए क्या है सर बताओगे? A trader marks his goods, sir Hindi में पढ़ दीजिए। एक व्यापारी अपने सामान का क्रय मूल्य पर 20% अधिक चिपका दिया, अंकित कर दिया। चिपकाने की बात अब समझाए थे ना कि 20% अधिक चिपकाना मतलब 100 का सामान मार्केट में 120 में उतार देना, अभी समझाए थे स्टार्टिंग में, वीडियो शुरू से देख लो एक बार, ठीक है। हम बोले हाँ सर बात समझ में आ गया। हम बोले सुनो, इसका मतलब 100 का सामान खरीद कर लाया और तुम मार्केट में कितना चिपका दिया 120, तो इसी को क्या बोलते थे मार्क प्राइस, भूलिएगा मत सर। इसको क्या बोलते थे सर, इसको कॉस्ट प्राइस बोलते थे, 100 है ना। हम बोले ठीक है सर। आगे बोला सर आठ परसेंट का लाभ हुआ तो बताइए डिस्काउंट कितना परसेंट दिया। हम बोले डायग्राम याद है ना, यहाँ पे सेलिंग प्राइस था, सुन लो बता सुन लो सर, आठ परसेंट का लाभ हुआ, लाभ किस पे निकालते हो? अरे सर लाभ तो हम लोग कॉस्ट प्राइस पर निकालते हैं, मतलब समझे सर। हम बोले क्या कि सौ का सामान खरीदे थे ना, आठ परसेंट लॉस से अगर आठ परसेंट प्रॉफिट कमाएंगे मतलब ये सामान को कितना बेच दिए होंगे? हम बोले कितना बेच दिया सर, हम एक सौ आठ में बेच दिए। आप बताओ ना सही बोल रहे हैं कि नहीं? सौ रुपये हम खरीदे थे, आठ आठ परसेंट लाभ कमाया, मतलब एक सौ आठ में बेच दिया। अब तुमको पता है डिस्काउंट तो तुमको ओरल पता चल जाएगा, क्यों सर? डिस्काउंट दो चीज के रिलेशन को बतलाती है, किसका? मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस के बीच में। चलो आप बताओ ना क्या कि 120 में मार्केट में चिपकाए थे और तुम बेच कितना में दिया 108 में, कितना का लगा, कितना का छोड़ दिया 12, और 12 120 का कितना 10 परसेंट ओरल आंसर आ गया। लेकिन दिखा दो क्या निकाल के, हम बोले बताओ सर दिखा दो। हम बोले 120 का सामान मार्केट में चिपकाया था, तुम बेच कितना में दिया 108 में, सर तुमको डिस्काउंट कितना मिला? सर हमको 12 का देना पड़ा। और डिस्काउंट निकालते किस पे बताओ ना सर, मार्क प्राइस पे, मतलब 120 पे, ठीक है। और गुने क्या कर रहे हैं सर, 100 कर देंगे सर, 12 से कराओ 10 बार में 10 से एक जीरो कट जाएगा, मतलब 10 परसेंट। देख रहे हो कि नहीं? तो सर डिस्काउंट कितना दिया 10 परसेंट। ऑप्शन नंबर बताइएगा बी, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे मेरे भाई ये रहा, देखिएगा फटाफट सवाल की शुरुआत करते हैं एकदम, है ना, उम्दा सवाल है गाइस। क्या है सर बताइए, एक मोबाइल का अंकित मूल्य कितना इतना है, चौसठ हजार चौसठ सौ रुपया है। इसे दो क्रमिक बट्टों के साथ को, दो क्रमिक मतलब समझ, बट्टा का मतलब छूट होता है भैया, हिंदी वाले बाहर निकलो।
क्या होता है? छूट, डिस्काउंट। और जानता है दो डिस्काउंट के साथ जाता है, इसको कितना बेच दिया सर? 2560 में बेचा जाता है। पहला डिस्काउंट अगर 20% है, दूसरा डिस्काउंट क्या होगा? मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट सवाल कर लो। इस तरह सवाल है गाइस, जो भी पूछा जाता है मैं आपको बता देता हूं। सर डिस्काउंट क्या हो जाता है, किस पे निकालते हो? हम बोले मार्क प्राइस पे। सुन लो यहाँ पे सर, मार्क प्राइस पे पहला डिस्काउंट देगा डी वन, दूसरा डिस्काउंट डी टू, और बराबर क्या होता है दोस्त? Selling price. सर यहां पर सवाल में क्या क्या घुमा सकता है सुन लो। डिस्काउंट दे देगा और ये सॉरी मार्क प्राइस दे दिया, सेलिंग प्राइस दे दिया, एक डिस्काउंट देकर दूसरा डिस्काउंट गायब कर दिया, ये पूछ सकता है। या फिर सुन लो, मार्क प्राइस देकर दोनों डिस्काउंट देकर सेलिंग प्राइस पूछ सकता है, या फिर दोनों डिस्काउंट देकर सेलिंग प्राइस देकर क्या पूछ सकता है? मार्क प्राइस। लेकिन पूछेगा यही समझ लेना, इसे बाहर नहीं जा सकता है। सर क्या क्या दिया चिपका दो, हम बोले बताओ कितना दिया है? चौंसठ सौ, ठीक है। हम बोले हाँ। ए भैया रुको, बीस परसेंट डिस्काउंट का मतलब क्या हुआ? हम बोले सौ का सामान को अस्सी में बेच दिए, मतलब अस्सी बटे सौ, समझा सर। चालीस परसेंट डिस्काउंट का मतलब क्या हुआ? बोले साठ में बेच दिए, मतलब साठ बटे सौ। तो यहाँ पे पहला बात तो क्लियर हो गया सर कि बीस परसेंट डिस्काउंट का मतलब अस्सी बटे सौ में सामान को बेच दिए। अच्छा एक बात बताओगे क्या? क्या हम बोले अस्सी तुम कैसे लिखा पता है? बीस परसेंट डिस्काउंट का मतलब भैया सौ में से सर बीस को घटा दिए होंगे। हम बोले दूसरा का डिस्काउंट पता है? हम बोले नहीं पता है। तो सौ में से तुम मान लो कि एक्स परसेंट दिया होगा डिस्काउंट, एक्स दिया होगा, इसलिए एक्स घटा दो। यहाँ बीस परसेंट दिया था तो बीस घटा दिए, यहाँ पर एक्स दिया था एक्स घटा देंगे और बटे क्या कर देंगे सौ, और बराबर क्या करेंगे मेरे भाई बताओ, क्या कर दे बताओ सर? ये हमारा डिस्काउंट है कितना सर? पच्चीस सौ बोलो भैया साठ है। पेन कोई बच्चा नहीं चलाना सर। ये डबल जीरो से ये डबल जीरो कटा दिया, हम बोले कटा दिया, बहुत बढ़िया। चौंसठ से हमको और कट रहे हुए दिख रहा है, रुक जाओ सर, ये चौंसठ से कटाओ ना सर, चौंसठ चौका हो जाएगा कितना? दो सौ छप्पन। सर एक बात और बताओ, हम बोले क्या बताएं, बताओ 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 क्या बताएं सर। ये चालीस से कटा दो ना, दो बार में अस्सी हो जाएगा। हम बोले कटा देंगे, तुम बताओ सर। ये दो से कटा दीजिए ना इसको पचास बार में, हम बोले ठीक है। अब ये जाएगा पचास उधर, देख लो क्या जाएगा, पचास उधर जाएगा। तो हम बोले इधर लेफ्ट साइड में क्या बचा सर? लेफ्ट साइड में सिर्फ क्या बचा? हम बोले हंड्रेड माइनस एक्स, और राइट साइड में क्या बचा? पचास। मतलब सर एक्स का मान निकल गया, हम बोले सौ में पचास घटा दो, तो एक्स का मान कितना निकल गया? सौ में पचास जाएगा पचास परसेंट, देख लो। मतलब दूसरा का डिस्काउंट कितना था? पचास परसेंट। ऑप्शन नंबर कौन सा गाइस? डी। देख पा रहे हो कि नहीं? इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, एक लाइन में सवाल को डील कर सकते थे। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे आएगा, जिससे पहले आप इसको स्क्रीनशॉट करके क्या करें, रख लें, जब तक कि एग्जाम आपका हो नहीं जाता है। ठीक है, चलिए ये रहा आपका अगला और सवाल, बहुत ही उम्दा सवाल है गाइस। ठीक है, प्रॉफिट लॉस को मैं प्रीलिम्स के लिए काफी सफिशिएंट है, मेंस में तो आग ही लगा दूंगा, मैं पहले कह चुका हूं, इतनी फाड़ू पढ़ाऊंगा कोई सवाल गाइस आपका मेंस में छूट नहीं सकता, ये मेरा चैलेंज है। इसलिए अभी तुम सिर्फ प्रीलिम्स से फोकस करो, मतलब जो सामने में है उस पर फोकस करो, दूसरे वाले पे ध्यान मत दो। ठीक है, चलो आओ क्या सवाल, ये शॉपकीपर पे कमीशन, कमीशन सर नया वर्ड आ गया, हम बोले समझो फिलहाल कमीशन का मतलब डिस्काउंट, समझा क्या सर? समझ गए, कमीशन का मतलब क्या होता है? डिस्काउंट। ठीक है सर, एक शॉपकीपर ने कितना पे किया कमीशन? आठ परसेंट। ठीक है, ऑन द मार्क प्राइस, और आगे बोला सर इसको लाभ कितना हो रहा है? पंद्रह परसेंट का। ठीक है, तो कॉस्ट प्राइस दिया हुआ है, मार्क प्राइस क्या होगा? सुन लो भैया एक बात, रेगुलेशन बता रहा हूं तुमको हम, कभी भी कॉस्ट प्राइस, मार्क प्राइस, लाभ और डिस्काउंट, ये चार चीज दिया जाए ना तो इस तरह सवाल को ओरल करने का तरीका बता रहा हूं, सुन लो। ये कॉस्ट प्राइस है और ये मार्क प्राइस है, इसका फॉर्मूला देखना। सर क्या फॉर्मूला बोला? कॉस्ट प्राइस का मतलब होता है भाई हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंट, और सुन लो मार्क प्राइस का मतलब होता है hundred plus discount percent. Sir इसका प्रूफ कब बताओगे? मेंस में, ठीक है, क्योंकि इसकी प्रीलिम्स में जरूरत नहीं है। ये बात दिमाग में छाप लो कि अगर डिस्काउंट दिया जाए और लाभ प्रॉफिट दिया जाए तो यहाँ पे फॉर्मूला लगा करके सीपी और एमपी का रेशियो तक पहुंचा जा सकता है विद इन सेकेंड। ठीक है भैया, आओ आओ चिपकाता हूं। सर कितना डिस्काउंट दिया? आठ परसेंट कमीशन का मतलब तो सौ में से डायरेक्ट आठ घटाने वाला था हम, हम बिरानवे लिखने वाले, तुम तुम रोक लिया मुझे, ठीक है। सर कितना है, कितना लाभ है? पंद्रह। तो बाबू यहाँ पे सौ प्लस पंद्रह, सर यहाँ पे बोलोगे, हम बोले ये नाइन्टी टू हुआ और ये कितना हो गया बताओगे? सर एक सौ पंद्रह। तुम लोग को तेईस का टेबल याद है कि नहीं? अरे सर हम टेबल कहाँ याद करते हैं सर, है ना, टेबल जल्दी से याद करके रखो। तुम्हें जितना बच्चा ऑफलाइन में होगा ना, जितना बच्चा ऑफलाइन में होगा पूछ लेना, सबको उठा बिठा के मैं याद करता कराता था टेबल, रो के हंस के गा के याद करना पड़ता था, है। तो कभी मिलो ऑफलाइन में बताते तुमको, है ना, कैसे याद करते हैं टेबल, सब याद करा दूंगा। चलो इधर आओ, तेईस चौका और तेईस पंचे याद हो गया? हम बोले हाँ सर। सुनो यहाँ पे, यहाँ पे जगह कम रहा है, यहाँ पे आ रहा हूँ। तो सर सीपी और एमपी का रेशियो याद हो गया, सुन लो, ये हो गया चार और ये हो गया कितना पांच। इसका मतलब क्या समझे आप लोग? सर हमारे हिसाब से कॉस्ट प्राइस कितना है? चार। सवाल बना नहीं चार नहीं अस्सी है। हम बोले अच्छा तो चार का मान तुम अस्सी बोल रहे हो। हम बोले हाँ गुड, तो हमारा सॉल्व हो गया ना भैया। सुन लो, चार का मान सवाल कितना दिया? अस्सी, कितना गुना? बीस गुना। तो इसका मतलब ये को मार्क प्राइस भी कितना गुना होगा? बीस गुना। तो सर बीस पंचे कितना हो जाएगा? सौ। तो मार्क प्राइस तुम्हारा कितना हो जाएगा? सौ। सवाल क्या पूछा तुमसे? मार्क प्राइस। कहां पे कौन सा ऑप्शन है बोलो? ऑप्शन नंबर बी। बात क्लियर हुआ कि नहीं बताओ? क्लियर है सर। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे आएगा, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिएगा, ठीक है, ठीक। चलिए एक और सवाल सर, बहुत अच्छा सवाल है। बोले क्या, किसी वस्तु का क्रय मूल्य उसके अंकित मूल्य का पचहत्तर परसेंट है, ठीक है, पंद्रह प्रतिशत बट्टा यानी छूट देने के बाद व्यापारी का लाभ प्रतिशत कितना होगा? हम बोले दिमाग मत लगाना। सवाल बोला कि कॉस्ट प्राइस मार्क प्राइस का पचहत्तर परसेंट है, तो दिमाग क्यों लगा रहे हो भैया? सुनो यहाँ पे, तो जिससे कंपेयर किया गया उसको सौ मान लो, मतलब मार्क प्राइस अगर सौ होगा तो बाबू समझो तो ये कितना होगा? पचहत्तर रुपया होगा। बात समझ में आया कि नहीं? ये बोला सर लाभ परसेंट, हम बोले लाभ परसेंट के लिए तुम्हारे पास सेलिंग प्राइस भी होना चाहिए। हालांकि आगे कुछ बोला है सर पंद्रह परसेंट का क्या दिया? छूट दिया। तो छूट हमेशा कहां देते हो? मार्क प्राइस पर। अरे रुको, छूट दो सर, ये मार्क प्राइस पे पंद्रह परसेंट का छूट दे दिए सर, सौ का पंद्रह परसेंट का मतलब पंद्रह रुपया माफ हो गया, तो बेचा कितना मैं सर? पचासी रुपया में बेचे हैं। तो ये पचासी रुपया क्या है? हम बोले सेलिंग प्राइस। तो अभी भी बताना पड़ेगा क्या, पचहत्तर में तुम सामान को खरीद कर पचासी में बेचोगे तुमको लाभ कितना होगा? अरे सर लाभ होगा बताने, सुनो इधर आओ सर, हमको लाभ हुआ कितना? दस। रुक जाओ, दस लाभ हुआ कितना पर? पचहत्तर पर। और इंटू हमको हंड्रेड नहीं कराएंगे क्या? चाहिए ना सर, क्यों? प्रॉफिट परसेंट चाहिए। तो गुना कर दो बाबू कितना? सौ। देख लो कचर कट जाएगा, कैसे कटेगा, 25 से तीन बार में और 25 से कितना हो जाएगा चार बार में, तो 10 चौका 40। तो यहाँ लिख देता हूँ, इसका कैलकुलेशन यहाँ कर रहा हूँ। तो सर लाभ परसेंट बराबर क्या हो जाएगा, हो जाएगा सर चालीस बटे तीन परसेंट, भाग देंगे तो हो जाएगा तेरह तिया उनचालीस सही एक बटे तीन परसेंट का क्या हो जाएगा लाभ। देख पा रहे हो कि नहीं सर, कहां पर है, ऑप्शन नंबर ए। तो इस तरीके सॉल्व किया जाता है मेरे भाई, पूरे सौ मान करके हम सब कुछ खत्म कर देंगे। जिस तरह परसेंटेज खत्म किए थे उस तरह से प्रॉफिट एंड लॉस खत्म कर दूंगा, ठीक है। चलिए तो उम्मीद करते हैं गाइस ये पूरे आप लोग को जो कॉन्सेप्ट रहा होगा पूरा क्लियर रहा होगा, है ना। प्रॉफिट लॉस की जो भी सवाल था मैं बहुत उम्दे तरीके से आपको कोशिश किया एक सिंपल भाषा में आप तक पहुंचा देने का, ठीक है। और सर गाइस सेशन अगर अच्छा लगा, हंसी मजाक तो सेशन में होता रहता है गाइस, है ना, वो तो एक पार्ट है, क्योंकि आप भी बोर ना हो जाए इस वजह से, ठीक है, उसको अदर वे में ना लें आप लोग। और और गाइस सेशन अच्छा लग रहा है अपने दोस्तों तो जरूर शेयर करिए गाइस, खासकर उसे बच्चे जो बिल्कुल यहाँ तक एफर्ट नहीं कर सकता, शहर आके नहीं रह सकता, Competition Community उसके लिए गाइस बहुत हेल्प कर रहा है, हमारी टीम रात दिन कर रही है, आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो गाइस फिर मुलाकात करते हैं, अगर सेशन अच्छा लगा होगा, आपको ट्रिक अच्छा लगा होगा कमेंट जरूर करिए गाइस कि सर और आप लोग वीडियो ऐसे लाते रहिए, ठीक है। तो इसका अगला सेशन भी लाऊंगा, पहले आप कमेंट जरूर करना कि सर सेशन कैसा लगा, ठीक है। चलिए गाइस, है ना, आज के लिए गाइस यहीं तक रोकना चाहूँगा। थैंक यू सो मच आप लोग को, है ना, ये पैशन के साथ आप लोग वीडियो देखे पूरी, ठीक है। चलिए अगेन मिलते हैं, थैंक यू एंड जय हिंद जय भारत।